Hello everyone, welcome you all, radhi radhi, मैं श्वाता जासवाल, आप सभी का हमारे online platform AK Education में स्वागत करें So बचे फड़ा बट से सभी लोग लाइवा चाहें, as you can see, कि हम BPSC के महराथन के साथ जुट रहे हैं आपने अभी तक इसके पहले वाले सारी महराथन में हम सभी का साथ दिया है, अपना सपोर्ट किया है आपने देखा भी था कि इसमें जो result आया है, जैसे आप UPP का देख लीजए या फिर उसके बाद आप RORO का देख लीजए उसमें जो भी आपने questions मिले थे वो सब आपके exact अगर आपने सारी चीज़े पढ़ी हुई थे तो आपको सारा सब कुछ वाँ पे मिल गराए सेम, वाही सारी चीज़े हम इसमें भी follow कर रहे हैंं हम कोशिस कर रहे हैं आपको best से best देने के जिससे आपको सारी चीज़े मिले जिससे आपको यह सारी चीज़े जो कि आपको पता है कि इसमें बहुत तेदी से сек시면 हो रहा है अगर आपने थोड़ी सी भी अच्छी preparation कर ली, that means कि आपको result बहुत ही अच्छा मिलेगा So उसके लिए बस इतना ध्यान रखिएगा कि आपको बस सारी चीजों को बहुत अच्छे से करना है आपको revisions करते रहना है क्योंकि last अभी आपको यह पता है कि questions जो है वो आपके previous के according ही आएंगे जैसा के अभी तक को paper हो चुका है उसी के साब से अब अपनी चीजों को पढ़ते चाहिए और हम पूरी कोशिस करेंगे कि आपको आपके लिए as usual best ही मिले ठीक है चल तो फड़ा बड़ से session को ज्यादा ज्यादा share कर दीजे और फड़ा बड़ से सभी लोग live आजाए ठीक है चल तो हम questions के through सारी चीजों को करेंगे जो की अभी तक हम करते आए हैं है ना चल तो फड़ा बड़ से session को ज्यादा ज्यादा share भी कर दीजेगा जिससे हम अपनी class को आजूजल कर पाएं है ना चल ठीक तो first हम questions की तरफ भी move करते हैं and according to question हम अपनी चीजों को सब cover up करेंगे जैसा के हम लोग इसके पहले करते हैं question के according हम सारी चीज़े देखेंगे इसमें जैसे भी सारी चीज़े आपको मिल रहे हैं बच्चे options, questions, जैसे questions की need हो वैसा आपको option करना है वैसा आपको answer करना है यह आप ध्यान रखेगा ठीक है clear है? चालो So, फड़ावर्च से हम अपने first questions की तरफ चलते हैं, which of the following has pH value? Now, आप सभी को यह जाना है कि what is the pH value? pH value में अगर वहां पी बेजली आपको यह पुछा रहा है कि what is the 7? 7 की क्या value होगी? ठीक है? यह अभी हम पूरा का पूरा pH value के scale से समझेंगे कि आखिर क्या है? ठीक है? So, first बच्चे यहां पी आप धियार लखेगा कि जब आप बात करते हो कि हम pH scale की बात करते हैं, किस की बात कर रहे हैं हम? pH scale की. pH scale में that's 1 से लेके 14 तक numbers आपको दिये जाते हैं, ठीक? जिसमें 1 से लेके 7 तक क्या होता है? यह आपके होते हैं acid ठीक है? यह क्या होते ह आपके base, ठीक? यह आपके base होते हैं और यह आपके acids होते हैं, ठीक है? First देखे, अगर निम लेके pH value के अगर आप बात करो, तो 1 से लेके 7, this is the acid and 7 से लेके 14 तक अगर आप देखे, तो यह आपके क्या होते हैं? पेस होते हैं, ठीक? अब जब आप बात करते हो 1 से लेके 7 त या वीक acid आप बोली जाएं या फिर organic acid आप कह सकते हैं, यहां से लेके 1 से लेके 3 तक अगर कोई acids होगा, तो यह आपके इतने हाई होगे कि आप उसको direct नहीं ले सकते हैं, उसको concentrated होगे या फिर अगर मालेज जैसे अगर देखे के pH value 11 का pH value जो होता है, 2.something कुछ होता है, त Cemasar competitive नहीं लेते हैं, तो लेकिन का से लेके 7 तक ब가지raw आप धने हैं, 3 तक जितना होता है, 3 तक 7 तक बución करेखे यह सारे के सारे आपके organic acid हो होigor कि आप खा सकते हो, आराम से कोई problem नहीं ठीक है इसके पास seven से लेके 10 तक क्या होते हैं, यह आपके base होते है, it is weak base और यह आपके एदिबल होते हैं and again 10 तक 14 तक यह आपके strong base होते हैं, ठीक, क्या होते है, this is a strong base, ठीक है, clear है, वो आपके क्या होते है? questions के according, neutral solution, pure water, basic solution, acidic solution या उप्रोक में से कोई नहीं है, उप्रोक में से एक से अधिक अब बात यहां पर आते हैं, बच्चों की, देखे, 7 की बात की जा रहे है that's 7, जो की pure, मैं, बफरिंग हो रहा है, okay वेट, आप थोड़ा सा वेट कर लीजेगा, अगर बफरिंग हो रहे हैं, मैं भी थोड़ा नेटवर्क इशू है, ओके, ठीक है, यहां पर थोड़ा सा अब ध्यान दीजेगा, बाद के उसके बाद से 7, 7 से बिलो होता है, ठीक है, बेसिक सॉलेक्शन भी नहीं होगा, क्योंकि 7 से आपके अबब होते हैं, okay अगर आप pure water की भी बात करते हैं, that pure water is all about, अगर आप यहां पर देखे, neutral and pure water, wait, something आप थोड़ा से यहां पर थोड़ा सा ध्यान रखेगा, reason, क्योंकि question आपको ऐसे ही फसेगा, अब यहां पर यह देखे, कि अगर आपको option इस तरीके से दिया भी है, then 5th option जो होगा, दोनों कोई यह option अगर mention कर रहा है, अगर कोई नहीं है, अगर आपको एक से अधिक, that you have to choose this one, not this, अब जब हम pure water की बात करें, that's pure water, जो कि distill water होता है, ठीक है, वहां पर आप आप देखे, and neutral solution की बात करें, neutral solution, that means, कि जो acid and base, दोनों से मिल करके क्या होते है, वो form करते है, ठीक, जब तो फिर हम क्या देखते है, यहां पर, this is the neutral solution, but still, यहां पर अपसी यह पुछा गया है, कि 7 value किसकी होगी, ठीक, यहां पर जब बात की जाते है, 7 value किसकी है, so, this is the pure and neutral solution, that आपको यह कहना है, कि इसमें आप क्या लोगे, neutral solution लोगे, reason, क्योंकि जो भी चीजे होंगी, सिर्फ एक की बात नहीं हो रही, neutral solution में salt भी आजाएगा, जिसकी 7 value हो जाएगी, pure water भी आजाएगा, distal water भी आजाएगा, the option will be 5, ठीक है, यह धियान रखेगा, then उसके बाद, अगर हम blood की बात करते है, तो blood आपका क्या होता, blood की pH value कितनी होती है, blood की pH value, अगर आप बच्चे देख लोग, milk क्या होता है, milk अगर आप देखो तो approximately, maximum अगर आप देखे तो 6.4 to 6.9, ठीक, slightly acidic होता है, यह आपकी क्या होता है, और आप इसको slightly acidic बोलते हो, और साथी सा लाक्टिक एसिद के कार, just because of lactic acid, यह आपकी क्या होता है, slightly acidic में आते है, मतलब organic acid में, क्या सकते हो, ठीक है अगर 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 आप देखो तो sulfuric acid हो गया, यह सब उसी समय आपके, same by exact pH value उनके होती, that means, इसकी हाँ पे आपको 1 से लेके 14 जो की आपकी और गयानिवी, जैसे अगर आप सी पूछा जाए, जितने और इंच होते हैं, सबसे जादा pH value किसकी होती है, strongest pH value आप से पूछ ले Lowest pH value अगर आप से पुछ ले तो वो भी आपको पता होना चाहिए, जैसे अगर बेस के लिए देखा चाहिए, तो base में अगर आप देखो तो NaOH, ठीक, NaOH आपका क्या होता है, strongest base होता है, जिसमें अगर आप देखो तो 14 pH value इसकी होती, तो यह आपके सवाल क्या है, यह इस त C water अगर देखा जाए, C water अपका basically कितना होता है, 8 pH values की होती, क्योंकि इसमें salt जादा होता है, चिक, सो वहाँ पे maximum salt and basically वो आपकी क्या होते है, थोड़े से अपसलाइम होते, clear है, तो यहाँ पे pH value से related जितनी सारी हिचे वो धियान दखेगा, और उसके सालसन, यह pH value क्या ग क्या होता है, तो इसके बाद अगर आप बच्चे देखो, उसके अलावा क्या होता है, हमारे घर में organic solution को clear होता है, हल्दी होगी, हल्दी भी हमारा क्या होता है, natural indicator होता है, ऐसे solution को पता कराने के लिए कि भाई वो acid है, फिर ने बेस है, जैसा अगर आप देखेगे, जो हमा प्रेड में turn हो जाता है, बस acid के साथ हो कोई reacting काता है, नफ्तलीन हो गया, यह सब आपके क्या होता है, यह दिजॉलर दे इंडिकेटर होते हैं, ठीक है, clear है, methyl orange, methyl orange भी क्या होता है, यह भी आपके solution के इंडिकेटर है, जिसके थू यह solution का पता चलता है, कि भाई किस तरीके से क्या solution acid है, या फिर वो base है, ठीक है, और acid हमेशा water के साथ hydrogen ions देते हैं and base हमेशा hydrogen के साथ आपके hydroxyl ion देते हैं, यह धियान रखेगा, ठीक है, चल, so अभी next questions की तरफ चलते हैं, next, who discovered the DNA, DNA की कोज किनो ने की थी, James Watson and Crick, एक word आपको यहाँ पर मेरेटा है, that's Watson and Crick, George Mendel, Johnson, Harvind Khurana, उप्रोक में से कोई ने है, उप्रोक में से आथि, अब थोड़ा सा हम यहाँ पे back में चलते हैं, देखे, जब बात यहाँ पर आती है, बच्चरी जैसे अगर मालीजे आप से यह पूछा जा रहा है, कि DNA की कोज किसने की थी, देखे, आप यहाँ पर अगर हम जैस जैसे, remain उसी टाइम पे चलेगा, उसके लिए बिलकुल परिशान नहीं होएगा, टुड़ेज गा मैंने ओफ ले रखा था, ताथा, यहाँ आप यहाँ पही देखे, तो अभी आप यहाँ पही देखे हो, तो वो डिस्कवर दा, DNA किनो ने डिस्कवर के था, बडडडडड Watson and click, okay, fine, I just, but यहाँ पे इस option के according तो आप Watson and click कर लिजए, okay, fine, but still जब आप से यह पूछा जाए कि नुकलिक एसिट, क्योंकि DNA आपके क्या होते है, these are the nucleic acid, यह आपके क्या है, nucleic acid, अगर आप से यह पूछा जाए कि nucleic acid की discovery किनो ने की थी, बताए, nucleic acid की discovery किनों ही था, ज click, DNA and RNA both, दोनों ही आपके nucleic acid में आता है, और nucleic acid basically आपके होते का है, वो cell के अंदर होता है, tick, cell के अंदर और और वो भी nucleus में, अब आपके केंदर रख के अंदर, ठीक, तो वहाँ पे आपको यह बताना है कि nucleic acid किनोंने discover क्या था, DNA और RNA किनोंने discover क्या था, तो वहाँ पे जब बात आती, तो फिर आपको हाँ पे टिक करोगी, Frederick Mr. किनोंने क्या था, Frederick Mr. Tick, किनोंने क्या था, that's Frederick Mr. ने क्या था, so किनोंने क्या था, Frederick and Mr. ने, so first you all know कि DNA, RNA, don't know कि discovery किनोंने, Frederick and Mr. but when we talk about उनके double hallix structure की जब बात की जाती, किसकी DNA के double hallix structure, अगर आपको याद की याद होगा, तो इस तरीके का structure होता है, तो सेम ऐसे ही आपने देखा होगा, यह इस तरीके से, यहाँ पे आपके adenosine और उसके सासा, thymine और cytosine और उसके guanine के साथ, इस तरीके से bond करते हैं, ठीक है, deoxy ribonucleic acid, yes DNA, okay, so यहाँ पे आपके क्या होता है, इस तरीके से जब आप द लिखरा होगा, ठीक, यह वाले जब हम structure की बात करते हैं, तो वो structure आपकी किनों ने दिया था, वो Watson and Crick ने दिया था, ठीक, जब आपसे double hallux पुछा जा जा, then वो आपकी क्या होता है, Watson and Crick ने दिया था, ठीक, but still, अगर आपसे nuclear acid पुछा जा, DNA, RNA के बारे में पुछा जा तो वो आपकी किनों ने discover के था, Frederick Mr. ने, जब आपसे double hallux पुछा जा जा जा, तो Watson अगा, but still, according to the option, उसमें Frederick Mr. नहीं दिया हुआ, तो आपको James Watson and Crick ही लगाना है, तो यहाँ पे option क्या हो जाएगा, option A, ठीक, यहाँ पे Harwin Krurana को अगर आप देखे तो यह आपके इनोंने क् genetic चीजों के ही बारे में आपको बताया हुआ, तो यहाँ पे option A हो जाएगा, ठीक है, next, body temperature is regulated by, यहाँ पे आप से पूछा जा रहा है, कि body temperature किसके through regulate किया जाता, thalamus, hypothalamus, cerebellum, medulla, appropriate में से कोई नहीं, या appropriate में से एक से अधि, तो यहाँ पे बच्चे जैसे अगर हम बात करे तो होता क्या है, कि जब हम body temperature की बात करते हैं, तो body, अगर sometime ऐसा होता है कि body का temperature बढ़ रहा है, तो हमारी body में कुछ ऐसे glands होते हैं, जो कि help करते हैं उसको normal करने में, हा, double Alex at Watson and Whitney गया था, good, चलो, अब यहाँ थोड़ा सा figure के through हम समझते हैं, listen, now we know कि कितने सारे endocrine gland होते हैं, these all are endocrine gland, ठीक है, यह आपके सभी क्या है, endocrine gland, ठीक है, उसके बात, yes, इनको nobel prize भी मिला था, ठीक है, तो endocrine gland की रभात करते हैं, तो इंसमें, आप endocrine gland में यह हां से क्या release होगा, hormone, ठीक, क्या release हो रहा है, hormone, ठीक, तो यहाँ पे जितने भी endocrine gland होगे, इन सभी से क्या release हो रहा है, hormone, और जो exocrine gland है, उनसे enzyme release हो रहा था, यह आप ठीक रखना, तो first we know कि हमारे brain में कितने सारे glands है, first hypothalamus, ठीक, second pituitary, third pineal gland, यह brain के glands है, कौन से endocrine gland, ठ देखते हैं, तो thyroid और parathroid यहाँ पे दो glands होते हैं, किस में, neck में, कौन-कौन से, again यहाँ पे आप देखो, first तो आपका क्या होता है, first तो आपका हो जाएगा thyroid, ठीक है, and second parathroid, parathroid, ठीक, thyroid and parathroid, yes, शुबम, answer is right, that hypothalamus, yes, वो आपका right history, then इसके बाद यह neck में आपके दो glands पाए जाते, thyroid and parathroid, okay, thymus, chest में पाए जाता, just hurt के पास, okay, then उसके बाद, pancreas को हम क्या बूलते हैं, pancreas को mixed gland के नाम से जानते हैं, yes, yes, step points of the thermals of body, ठीक है, अब basically अगर यहाँ पे बच्चे आप देखो, this pancreas क्या होते हैं, इनसे enzyme पे release होता है, and, हाँ, ठीक, तो यहाँ पे जब हम pancreas की बात करते हैं, यह आपके क्या करते हैं, hormone and enzyme दोनों ही release करता है, ठीक, and adrenal gland क्या करते हैं, इनके through, जो hormone release हो रहा है, वो भी आपके क्या करते हैं, हमारी body में salt को regulate करते हैं, हमारे stress को regulate करते हैं, कुछ sex hormone को भी release करते हैं, और यहीं से emergency hormone भी release होता है, कहां से adrenal gland से. और उसके बाद, ovaries से, आपकी क्या होते हैं, कितने नापके hormon को female hormone और वो release होता है, और स्टे तेस्टेस ने रिलीज होता है, o замद आपके progesteron release होता है, और इसके बाद, estrogens भी release होता है. ड़का से और षुचन्स को दिद्ध और लुटे से हơं devo ना ज़क आपको ध्यान रखना है कि ऐस टो जन्स भी रिलीज होता है एन अडिरनल से होता है ठीक है तो यहां को हैं जाने हूं yeni यहां पर दिद्धि हमलगा है इसमाद होती है मानते हैं, reason अगर penile gland option में नहीं है, so you have to take pituitary gland, but अगर option में penile gland है, so आप क्या करोगे penile gland को, बोलोगे कि वो आपके smallest होते हैं, ठीक है, then उसके बाद, बच्चे क्या होता है, hypothalamus हमारी body की, इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम master of master gland बोलते हैं, master of master gland, ठीक, इसे हम master of master gland बोलते हैं, यहाँ पर जैसे अगर आप बात करते हैं, तो master of master gland बोलते हैं, master of master gland बोलने का मतलब यह pituitary gland को भी operate करता है, means these pituitary gland is also called the master gland, यह तो आपको पता होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, master gland बोलते हैं, ठीक है, Master Gland ठिक और इसको operate करने का काम कौन करता है I will become cooler if I take out Hypothalamus Yes So यहाँ पर बच्चे अगर देखा जाए कि Pituitary Gland की बात करें तो यहाँ पर Master Gland को Master of Master Gland control करता है कौन Hypothalamus हमारी Hypothalamus क्या करती है Indicate करती है कोशिस करती है वो क्या करती है वो Pituitary को order करती है कि भाई आपको यह हॉर्मोन release करना है जबकि Pituitary Gland बाकि Remain organs को यह indicate करती है कि आपको यह हॉर्मोन release करना है इस सेंस में क्या होता है कि आप Hypothalamus की जब बात करते हो तो Hypothalamus इन सभी और्जिन को कंट्रोल करने का काम करती है विद थ्रू ओफ Pituitary Gland उसके बाद बच्चे आप देखो कि होता क्या Hypothalamus से कुछ हॉर्मोन भी रिलेज़ है जैसे अगर आप देखो तो Oxytocin कौन सा? Oxytocin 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 को ही हम क्या बोलते हैं यह दूरिंग दा प्रग्नेंसी काफी जादा यूटेरिस को कॉंट्राक करने में काफी जादा हल्प करते हैं कौन सा? Oxytocin और यह Oxytocin जो होता है formation तो Hypothalamus से होता है बट स्टोर और रिलीज कहां से होता है? वह पच्यूटरी Gland से रिलीज होता है इसके अलावा भी और भी रिलीज होते हैं और भी आपके हॉर्मोन रिलीज होते हैं जैसे डुकमाईन होगया जिसको हम lath hormone के नाम से जाते हैं वह भी hypothalamus से ही रिलीज होता है कहां से रिलीज हो रहा है? Hypothalamus से रिलीज हो रहा है उसके बाद Serotonin की बात करते हैं Yes, vasoprene तो आपके pituitary gland के posterior part से release हो That's vasoprene या फिर आप ADH बोल लो ठीक, clear है तो उसके बाद बच्चे क्या होता है कि जिसकर माल लेजे Endorphin हो गया Serotonin हो गया Dopamine हो गया ये सब के सब cancer release हो रहे They all are released from the hypothalamus Cancer release हो रहे है Hypothalamus से release हो Okay, okay अब बात यहां पर यह आती है कि इनके बात अखर इन सारे हॉर्मोन का काम क्या होता है में इन सारे हॉर्मोन का काम क्या होता है मारे बोडिमे जैसे अगर आप बहुत अच्छा फील करते हो बहुत जादा motivated feel करते हो बहुत जादा stress फिल जाए इन्डॉर्फिन क्या होता है कि एन्डॉर्फिन जब हमें चोट लगती है जब stress होता है तो उस ताम पर वो release होता है तो उस ताम पर वो control करता है कि वो release होके पेन को कम करता है ठीक है? यह सारे काम hypothalamus के होता है Then again If we will talk about pituitary gland तो यह सारा काम तो इनका hypothalamus का हो गया मतलब हम यह कह सकते हैं कि hypothalamus basically hormone जादा release ना हो उसके लिए भी hormone release करता है और hormone कम release ना हो उसके लिए भी hormone release करता है inhibit करने के लिए hormone release करता है और उनको कम करने के लिए भी release करता है तो यहां पर हाइपोथालमस पूरी तरीके से काम कर रहा है पिट्यूट्री ग्लांड पे, ठीक है, तो मेजर अगर आप मास्ट और मास्ट ग्लांड देखो, तो वह कौन सा होगा, तो इस प्रिकम हाइपोथालमस, ठीक है, ओके, दैन उसके बात बच्चे, जब हम पिट्यू तो जो हमारी growth hormone होती है, GH, कौन सी, GH, फर्स्ट आपकी जो hormone होती है, GH, जिसको हम क्या बोलते है, growth hormone, ठीक है, क्या बोलते है, growth hormone, ग्रेफ, growth hormone, जिसका दूसरा नाम आपका क्या होता है, somatostrop, ठीक, वो आपके क्या करते हैं, basically कहा से release हो रहा है, pituitry gland, जिस से body काफी ज़्या है न उसके साथ, साथ, अभी इसमें और भी बहुत सारे हैं, डैसे, दूसरा आपका क्या होता है, टी एस एच, थायरोइड स्टुमलेटिंग हर्मोन, जो थायरोइड को ऑपरेट करने का काम करते हैं, थायरोइड ग्लाइन का है है, यहाँ पर यहाँ पर TSH भी help करता है किसको thyroid gland को stimulate करने की कि वो thyroxine hormone को release करे ठीक है? ओके देन उसके बाद बच्चे हम देखते हैं तीसरा prolactin hormone prolactin hormone जो की females में या mothers में क्या करते हैं help करते हैं किस तरीके से बहां पर आप यह कह सकते हो कि milk के formation में ठीक है यह सब आपके मदर्स में होते हैं, मदर्स में prolactin hormone help करता है milk के formation चल अब इसके बाद growth hormone हो गया, TSH हो गया, prolactin हो गया, उसके बाद ACTH चौथा ACTH, adrenocorticotropan hormone जो की कहां से release को stimulate कर रहा है? अर्विनय ग्लान को release करता है, उसको operate करता है कि आपको बाकी रिमेन जो उन में emergency hormone होते हैं, उनको release करिए, estrogen hormone होते हैं, उनको release करिए, cortisol होता है, उनको release करिए, elderosterone होता है, उनको release करिए, कौन? यह आपके ACTH, ठीक है? clear है? हाँ, then उसके बाद बच्ची अगर आप देखो, तो पांचमा अगर आप देखते हैं, तो वो आपका क्या होता है, FSH, FSH, follicle stimulating hormone, जो again यह pituitary gland कहां करते हैं, ओवरी को stimulate करते हैं, कुछ hormone को release करने में, जिसमें estrogen भी होता है, progesterone भी होता है, ठीक है? clear है, तो यहीं पर आपके क्या होता है, FSH and LH, luteinizing hormone भी, इसमें भी आपका एक और आजाएगा, कौन सा LH, luteinizing hormone, तो यह आपको हमेशा ध्यान रखना है, कि इतनी सारी शीजों को आपको हमेशा ध्यान लोगी कि कितने सारे hormone या सरे, यह even जितने सारे hormone अभी हमने पढ़े यह इस fatutee gland, झालान के भी three parts होते हैं 缭ाई, ठीक है आपका anterior parts होता है, posterior part होता है और intermediate होता है, intermediate जो होता है वह basically क्या करते हैं? वह अपके melanin stimulating hormone होता है, जो melanin को stimulate करते हैं,idgemano side stimulating hormone जो कि melanin को stimulate करने का काम करते हैं, ठीक, वो middle वाला करता है, एन इसके बाद, जो posterior वाला portion होता है, उससे दो आपके hormone release होते हैं, एक तो आपका ये oxytocin हो गया, ठीक है, उसके बाद एक आपका होता है ADH, vasophrine या फिर anti-diuretic hormone, ठीक है, जो कि body में किस तरीके से आपकी urine वगारा का formation हो रहा है या तो नहीं हो रहा है, जब अगर ADH release हो रहा है, तो यूरीन का anti-diuretic hormone का formation है, तो आपने देखा होगी, रात के समय में, बहुत जादा urination के लिए नहीं जाना होता है, तो ये भी आपके क्या होते हैं, anti-diuretic hormone कोशिस करते हैं, मतलब आपे कि अगर वो release हो रह अगर बच्चे बात करो, जैसे पीनल क्या करते हैं, हमारी वोडी में as a bio clock use होते हैं, जैसे अगर आपको याद होगा, तीजे अगर आपको morning को कहीं पे भी train वगरा पकड़ना होता हो, आप क्या करते हो, आप basically एक alarm clock लगाते हो, और उसके बाद सिर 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 सिर, अगर sometime ऐसा होता है, जब वो pressure जादा होता है, तो आप उस alarm clock के पहले उठ जाते हो, क्या reason है उसके पहले उठने का, reason यहाँ पर यह होता है, हमारी brain में already a clock है, यह clock क्या करता है, कि हमें proper awake करता है, हमें उसको बताता है, हमें यह बताता है, कि इतने time पर आपको उठना है, quantity quantity deduce करता है, yes, urine concentration को increase करता है, yes, ठीक, तो यहाँ पर बच्चे आपको क्या करना है, यह ध्यान रहता है, कि पीनल ग्लान को हम bio clock के नाम से भी जाना जाते है, यह आपके क्या होते है, third eyes के नाम से भी जाना जाते है, और साथी साथ इन से जो आपकी hormone release हो रहे है, melatonin, इनको night hormone के नाम से भी जाना जाता है, why we call it night hormone, क्योंकि यहाँ पर basically आपके sleeping cycle होती है, उसको control करता है, yes, ठीक है, अब reason यह होता है, कि यहाँ पर जैसे ही अंधेरा होता है, तो melatonin क्या होते है, वो release हो जाती है, और जैसे ही वो release होती है, तो हमें नीन आनी थोड़े समय बाद शु अगर आप देखो, तो गाओं के समय में क्या होता था, साथ आठ बजे तक आराम से सब सो जाते थे, प्रॉपर, क्योंकि उनका एक lifestyle थी, life cycle था, प्रॉपर, साथ बजे, आठ बजे तक वो सो जाते थे, तो सुबज 4, 5, 4, 5 बजे आराम से उड़ा होता है, but now, reason यह कि जितन सारे issues आते हैं, जो proper need नहीं आती है, वो सारे issues भी इसी के कारण नहीं आती है, और sometime अगर किसी को यह problem है, कि sleeping, मतब, need नहीं आ रही है, so इनी सारे इनी hormones को inhibit करने के लिए कुछ medicines दी जाती है, जिससे वो access हो जाता है, नेद प्रॉपर आती है, जो कि हमें proper अपने brain को relax करना ह ठीक है, clear है, so अभी हमने brain के कुछ glance के बारे में पढ़ लेया, जिसमें हमने सारे hormones को cover up कर लेया, now let's move to the thyroid and parathroid, thyroid and parathroid, basically क्या अगरती है, हमारी body के blood pressure को भी control करते हैं, body के जित्ती बे activity होती है, metabolism है, उन सब में help करता है, ठीक है, वहाँ पे metabolism में भी वो properly, वो basically help कर रहा है, and साथी जो parathroid है, वो भी help करता है, और parathroid को ही thyroid gland का क्या बोलते हैं, हम वो हमारी body का जिस तरीके से, जैसे parathroid काम कर रहा है, the same, उसके thyroid एकदम opposite काम करता है, ठीक, जैसे यह होता है कि अगर हमारी body में क्या करते है, calcium की मातर से, अगर आप देखो तो 98% तक, almost 98% तक क्या हो thyroxine hormone का formation हो रहा है काम पे, but still अगर हम बात करें, तो 2% आपकी क्या होता है, calcitonin release होता है, कहां से thyroid gland, जिसका काम क्या होता है, कि भाई, bones and blood में calcium की मातरा जाता ना हो, ठीक, उसके बाद parathroid क्या करता है, वहाँ पे parathiroxine hormone release, the same ही उसके just opposite काम करता है, कि हमारी जो bones और blood मे क्या calcium की मातरा को, वह control कर सके, just opposite, ठीक है, तो यहाँ पे यह सारी सीचे आपको ध्यान में रखनी है, ठीक, हाँ ना, चले, तो यहाँ पे बच्चे अगर आप देखो, तो thyroxine और parathiroxine कहां से release हो रहा है, आपके thyroid and parathroid gland से release होता है, इनका जो structure होता है, वो butterfly जासा है structure, औ आप numbers में जो parathroid है, यह 4 होते हैं, मतलब अगर आप देखो इस तरीके से आपके क्या होते हैं, ऐसे आपके structure thyroid के basically होता है, अब H के structure में आपका पायराता है, ठीक, तो यहाँ पे आप देखोगे 4 points जो होते हैं, वो 4 आपके क्या होते हैं, ठीक, यह चीज आप ध्यान रखे तो यहाँ पे देखे, तो parathroid की जो number होते हैं, यहाँ पे होते हैं, ठीक है, तो sometime आपसे यह भी पुछा जा सकता है, कि जो parathroid gland है, वो numbers में कितने होते हैं, ठीक है, okay, then उसके बाद एक structure आपको यहाँ और देख रहा होगा, इसको हम क्या बोलते हैं, थाइमस gland, जो की समय क साथ, धीरे-धीरे-धीरे क्या होते हैं, कम होते जाते हैं, मतलब अगर आप देखो तो बच्चों में इनकी संख्या, मतलब इनका जो size होता है, वो ज्यादा बड़ा, और इनका काम क्या होता है, जितने भी आपके immune system है, जो lymphocytes होते हैं, जो T lymphocytes होते हैं, इन सब को क्या क करे house करें, कि जैसे-जैसे age होती है, उनकी size होती है, जाती है, ठीक और इस में क्या होता है, फिर वो dhere-dhere-here-here-here क्या करते हैं, चैक है, अब बात यहां पी आती है कि पिटा इन त्भाइमस année होती है, थाइमस ख्लान आपके क्या होते हैं, पच्चों में उसकी size जाती होते T-cells को यह अलग, even जिसमें जो आपके हॉर्मोन रिलीज होते हैं, वो T-cells और साथी साथ उनको अलग करने का भी काम करते हैं, ठीक है? यह आप जान रखेगा, ठीक? अब बात यहां पे आते हैं, अगेन हम पैंक्रियास पैंक्रियास से कुछ एंजाइम बे रिलीज होते हैं पैंक्रियास में जो एंजाइम रिलीज हो रहा था, पैंक्रियास में एंजाइम जो बेसिकली था, वो एंजाइम आपके किस तरीके से काबोहाइड को, प्रोटीन को, फाट को डाइजेस्ट करने में हल्प कर रहा थे, जैसे अगर हम काबोहाइड की बात करते हैं, तो काब को digest करने के तो उसके लिए लाइपएज हेल्प करता है प्रोटीन के लिए ट्रपसीन हेल्प करता है यह आपको ध्यान रखना है तो यह कॉन release कर रहा है यह pancreas और सातीसा जो hormone release होता है hormone में आपके basically क्या होते है insulin and glokogon यह hormone हमारी यह बीटा से से रिलीज होता है और साथ ही साच अब आप ग्लुकाओन की बात करते हैं तो ग्लुकाओन को फास्टिंग हॉर्मॉन भी कहा जाता है कि यह स्टोर करके रखता है ग्लुकोज को ग्लाइकोजन के फॉर्म में ठीक है? यह होता है कि इससे fear, fight and flight, दर लगा है, तो हाँ, ग्लुकोगान, insulin and symmetry, यह आपके ठीक है, ठीक, अगेन जब हम यहापे पच्छे बात करते हैं, तो इसमें आपको 3F hormone हम क्यों कहते हैं, क्योंकि fear, fight and flight, या तो आप डर गया हो, तो लड़िए, या तो फिर भाग ज़ए, सिख, सीधी सी बात, तो adrenaline and non-adrenaline जो release होता है, इस वाले कोशन से वो help करता है, और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ और hormone भी release होते हैं, जैसे, आप ही कह सकते हो, कि मालेजे कि cortisol हो गया, यहीं से release हो रहा है, estrogen, estrogen हो गया, वो भी कहां से release हो रहा है, वो भी आपके adrenal glands से ही release हो रहे हैं, ठीक है, अब देखिए आपे, so यह काम हो गया, income, and ovary से क्या-क्या चीज़र रिलीज होती, ovary से progesterone release हो, estrogen release हो रहा है, ठीक, so here we are complete, all hormones, जो की hormones release होते हैं हमारी body से, ठीक है, so अब बात करते हैं अहां पे, let's move to the question, what is said की, no buffer, that's great, ठीक है, body temperature is regulated by शरीर का अथापन, किसके द्वारा ने अंत्रित किया जाता, thalamus, hypothalamus, cerebellum, medulla, अप्रूप में से कोई नहीं, या प्रूप में से एक से अधिक, ठीक है, yes gupta, still buffering, still buffering, so maybe that's all about network issue, so let's move to the question, thalamus की बच्चे जब बात करते हैं, तो thalamus क्या करते हैं, हमारी body में किस तरीके से काम करते हैं, थोड़ा buffer है, okay, fine, तो यहां पे जैसे अगर बात करें बच्चे, थालमस की तो, thalamus क्या होते है, हमारी brain का ही पार्ट होते है, thalamus, hypodalamus and cerebrum, cerebrum, यह तीनों ही क्या होते है, 4 brain का पार्ट होते है, एक से ज़र धियान रखने, यह ब्रेन का पार्ट है, उसको देख लेते हैं, यह आपके 3 पार्ट होते हैं, फिर्स्ट क्या होते हैं, this is the four brain. ठीक, एनुजर याब बात करो, second क्या होते हैं? Mid brain. ठीक, एनुजर थर्ड इस दा हिंड brain. ठीक, four brain को आप क्या घोलती हो? Agra-mastis, आपका Madhyamastis, या आपका Paschra-mastis. ठीक, ये तीन होते हैं. ठीक है, बट यहीं पर जब आप बात की जाते ही, तो 4 brain के ही 3 parts होते हैं, 4 brain के obviously thalamus और आपके hypothalamus, cerebellum चो होता है, वो hind brain का part होता है, यह ध्यान रखेगा, और medulla भी किसका part होता है, यह आपके क्या होती है, यह सबके सब आपके hind brain का part है, किसका hind brain का, मतलब पश्का, यह आप हमारे कुछ senses को control करते हैं, चेक thalamus के जो कि आपके, बेसिकले अगर आप देखो, तो कुछ senses को control करते हैं, और साथ हाइपो थालमस, बाकी सारी सारी, जितने feelings होते हैं, emotions होते हैं, temperature होते हैं, सबको control करते हैं, so here will be the option B, ठीक है, यहाँ पर क्या होगा, option B, medulla की अगर आप ब voice clear, but video buffering, okay, voice clear है, then okay, then fine, ठीक है, okay, then focus on the onward की सारी सीचे वो clear है, बाकी ठीक है, ठीक है, maybe this is all about network issue, और कोई दिखकर नहीं है, ठीक, यहाँ पर option क्या हो जागा, that hypothalamus, that means option B, ठीक है, चालो, so next question, choose the correct statement, wavelength of red light is less than violet light, यहाँ पर, wavelength of red light is more than the violet, आपके violet light, wavelength of violet light is more than the green light and wavelength of the light is more than the yellow light, यहाँ पर आपसे तरंगदर्द की बात की, what is the तरंगदर्द, पहले तो यह पता होना चाहिए, कि तरंगदर्द क्या, तरंगदर्द बेसिकली क्या होते हैं, यह आपके इस तरीके से, अग के, क्रस्टन थ्रो के उसके फॉर्म में चलते हैं, मतलब यह आपका क्या होता है, यह गर्थ और स्ट्रिंग के फॉर्म में चलते हैं, मतलब दो क्रमागद गर्थों के बीच की जो दूरी होते हैं, उसको आप तरंगदर्द कहते हूं, मतलब यह गर्थ नीचे स्ट्रिंग या फिर एक गर्थ और एक स्ट्रिंग के बीच की जो दूरी होती उसको हम क्या बोलते हैं उसको हम वेवलेंग्स पोलते हैं Now let's move to picture जिसने हमें और सीजिये clear हो जाएं ठीक है This is the way हम इसमें आप समझेंगे कि किस तरीके से किसमें वेवलेंज जादा होती किसमें वेवलेंज काम होती So first अगर आप देखो इसकी वेवलेंज किती हैं 400 के आराउंड है सबसे जादा किसकी है 665 Then उसके बाद अगर आप देखो तो orange की है then yellow की then green then blue and उसके बाद indigo These all are the name of the आपकी किसकी है वेवलेंग, indigo, blue, green, yellow and orange and red जो की अगर आप से पूछा जाता है यह जब आप white कलर की light को किसी आप यह कह सकतो तो प्रिज्मे के थूँ उसको like move कराया जाता है तो वहां पर यह 7 in color में divers हो जाते हैं सारी यह color आपके क्या होते हैं अलग-अलग हो जाते हैं एक ratio में अगर इन सारे color को आप mix करते हो तो वह क्या करते हैं white color दिखाई देता है यह आप ध्यान डखेगा यहां पर जब wavelength की बात की जाते हैं सबसे ज्यादा wavelength किसका है? सबसे ज्यादा red का होता है सबसे कम किसका होता है? wallet का होता है यह sequence अगर आपको याद है धन clear है wallet, indigo, blue, green, orange and red यह सारी शीचे तो इसमें बच्चे अगर आप देखते हो तो इसमें सबसे कम किसका होता है वालेट तो उपर के सीक्विंस आप देखते चाहिए इस सीक्विंस में सबसे जादा वेवलेंज किसका होता है जिसके बज़ा से हम यह प्रॉपर दिखाई देता है ठीक वहां पे करते हैं, clear है? तो question के according, let's move की, हम question के according देख लेते हैं, कि क्या पूठ रहा है? देखे, सबसे जादा red का है, जब हम wallet, indigo, blue, सारे की बात करें, सबसे कम तो आपका किस में हो जाएगा? wallet का हो जाएगा, ठीक है? तो यहाँ पे फिर्स अगर रेल इसमें वैगली से कम होती है तो यह आपका पहले ही गलत हो गया ठीक उसके बाद जब हम धर्ट देखते हैं तो रेल लाल प्रकास की तरंग वैगली प्रकास से अधिक होती है यहाँ पे रेड लाइट की जो वेवलेंस होती है वो इससे वाले यहाँ पे राइट हो जाएगा ठीक है ठीक है तो लाइट्स मूव नेक्स्ट कुस्टिन ओके दा यूनित ऑफ एलेक्ट्रिक पावर यहाँ पे आप से पूछा रहा है कि यूनित ऑफ एलेक्रिक पावर क्या होगी अप्या वोल्ट कॉलंब अड उप्योक मैंसे कोई नहीं अपिल से एक से अधिक. Let's move to the slide. This one. यहाँ पे जैसे है आप से पूछा रहा है तो overall सारी हमने ले आया हैं तो जब हम frequency की बात की जाती है तो उसका क्या होता है? आप क्या करते हैं? उसमें उसकी बात करते हैं तो यह आपका क्या होता है? Hertz. ठीक? Force का Newton. Pressure and stress की जब बात की जाती है तो उसका क्या होता है? पास कर. Energy work की अगर जब बात की जाती है तो उसकी चो quantity होती है वो heat की, equal होती है वो क्या होती है? आपकी joule होती है. ठीक? उसके बाद बच्चे अगर आप power radiant की flux की बात करते हैं तो वो क्या होता है? वोट होता है. एलेक्ट्रिक चार्ज, quantity and electric तो इसका क्या होता है? कुलांब होता है. एलेक्ट्रिक potential हो गया उसका आपका वोल्ट होगा. एलेक्ट्रिक motion force हो गया उसका वोल्ट होगा. ठीक? उसके गड़ कापिस्टेंसी की बात करें तो उसका फेराडे होता है. एलेक्ट्रिक resistance की बात करें तो उसका ओम होता है. ए साथ यहाँ पर आपको symbol भी mention किया गया है and उसके साथ here the dimension dimension भी mention कर दिये गया है कि अगर आपको frequency की निकाली हो pressure का हो गया pressure अगर आप basically देखो तो pressure का क्या होता pressure का अपने जो formula formula अगर आपको चीज़े याद होंगे तो आप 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 से dimension निकाल साथ हो formula अगर आप बच्चे जो तो pressure is equal to क्या होता है आपके force upon area चलिए इससे हम आपको निकाल के दिखा देते हैं ठीक है ठीक प्रेशर की जबात करते हैं तो क्या होता आपका force upon area ठीक अब force upon area बच्चे अगर आप यहाँ पे देखो तो होता क्या है कि force अगर आप निकाले तो कितना निकल के आएगा यह आपका हो जाता है कितना Newton, ठीक है, अब Newton वहाँ पर अगर निकल के आए, then उसके बाद area अगर आप देखो तो कितना होता है, meter का square, ठीक, यह हो गया, तो अगर आप इसको normal अगर आप देखे तो Newton meter power minus 2 होगा, but still, इसी का अगर आप निकाले तो कैसे हो जाएगा, ठीक, तो Newton का अगर आप निकालते हैं और उसके साथ बाकी remain, यह आपकी क्या होगा है, this is the matrak, matrak इस तरीके सही आपको clear होना चाहिए, and साथ ही साथ, इसमें चब बीमा की बात करते हैं, तो m2 kg s minus 2, क्योंकि यहाँ पे जब आप Newton का proper रखते हैं, Newton के according अगर आप force के according अगर आप देखो, तो वहाँ पे m into a होता ह तो वहाँ पे अगर आप देखो, तो इस तरीके साथ आप निकाल सकते हो, m into a, and यहाँ पे major cube है, यहाँ पे square, तो यहाँ पे जो m का, यहाँ पे मान क्या रखोगे, आप kg रखोगे, तो पूरा proper यहाँ पे अगर आप निकालो, तो क्या निकल के आ जाएगा, kg है ना, चेक प्रॉपर अगर आप यहाँ पे निकालेंगे, तो यह आपको पूरा proper मान मिलके आजाएगा, चेक, तो इस तरीके से dimension भी आप निकाल सकते हो, होप सो की शायद पूछागा है, ना, पूछागा है, तो यहाँ पे बच्चे इस तरीके से आप dimension भी निकाल सकते हो, जैसा इसकाल लीज़े, अगर आप velocity ही लेके चलते हो, ठीक, या acceleration ही लेके चलते हो, फिलोसिटी के अगर आप definition की बात करो, तो velocity आपकी क्या होते है, वेक पर आपके जो भी विस्थापन उसकी दर को आप क्या बोलते है, velocity आप कहते हो, ठीक है, वेक कहते हो, ठीक, तो वहाँ पे विस्थापन की दर, मतलब विस्थापन की दर ऊपर आपका क्या हो जाएगा, है न, meter per second, ठीक, यह क्या है आपका velocity की बात हम कर रहे हैं आपे, ठीक है, तो यहां पर यह आपके क्या हो जाएगे, इसके according अगर देखो आप, तो यह आपका क्या हो जाएगा, this is the, यह length हो गया, meter, यह आपका second हो जाएगा, ठीक, तो यहां पर यह आपका क्या हो जाएगा, this is the t, इसको आप देखते हो तो यह किसका है, आपका velocity का है, यह आपका मातरक किसका है, velocity का है, clear है यह चीज, ठीक है, मेभी आज बहुत issue, मेभी वीडियो का जो भी वफरिंग है, next time से मेभी ना हो, ठीक, सो उसके लिए परिशान ना हो येगा, तिये सारी चीजों को बच्चे आप ध्यान रखेगा, क्योंकि इसमें सारे आप मातरक बगरा, सब याद रखे जाएगा, चाल, अब next question के तरफ, move करते है, चल, in electrical motor, जब हम electrical motor की बात करते हैं, तो electrical motor किसमें किसको transmit करता है, ठीक, क्या करता है, electrical motor आपने क्या होता, विद्यूत motor जो होता है, वो किस सरीके से किसमें convert करता है, यांतरे कुर्जा को विद्यूत उर्जा में convert करता है, या फिर विद्यूत उर्जा को यांतरे कुर्जा में convert करता है, या विद्यूत उर्जा को उश्में उर्जा में पर किसमें एलेक्ट्रिकल मोटर की बात करता है तो यहां पर यह क्या करता है मेकानिकल एनर्जी को किसमें इनर्जी में इनर्जी में करता है किसके अब बेसिकल अगर आप देखो इसमें तो विद्धु तुर्जा से यांत्रिकुर्जा में करता है जैसे कर आप डाइनेमो की बा यहाँ पे अगर आप अच्छे options देखो तो option calling आपे क्या होगा यह mechanical energy को किसमें convert करता है electrical energy mechanical energy क्या होती है वो अगर आप देखो तो इसमें potential energy and kinetic energy दोनों ही होता है potential energy और आपके क्या होता है kinetic energy दोनों तो उसको हम क्या बोलते है mechanical ठीक यांत्रिक energy यांत्रिक और साधिजा गुष्ट की static और दोनों को यगर आप basically देखो तो mechanical energy और वो तोनों ही हाँ पे mention के जाते हैं यह कौन सा हो जागा option let's move to the next question पिस तिल यही पे एक questions को लेके फिर हम class को सपू hand over करेंगे ठीक है so first यहां पे देखे the main component of the green house यहां पे अगर आपसे main component पुछा जाए कि green house का main component is carbon dioxide हो गया methane हो गया nitrous oxide हो गया ozone हो गया यह सारे ही है बस चिल इसके अलावा भी बहुत सारे है चिक इसके अलावा भी होने के कारण आपको option कौन सा लगाना होगा यह majorly मैंने यह सवाल इसी ले लिया है क्योंकि आपको यह पता होना चाहिए कि जैसे ही आप बात करते हैं कि carbon dioxide methane nitrous oxide ozone इसके अलावा भी बहुत सारे gases पाई जाते हैं बहुत सारे gases यह help करते हैं किसमें greenhouse effect में जिससे क्या हो रहा है global warming आ रही है जो लेयर है वो सारी से वह बहुत जादा गरम हो रही है उन सब की बात करेंग तो यहाँ पर क्या होगा carbon dioxide ठीक है carbon dioxide देने के बाद यह सारे जो options है यह अलग दिये गए होते अगर यह अलग दिये गए होते तो फिर आप वहाँ पर कर सकते थे कि हाँ ठीक है आप यह 5th option 5th option हमें चूज कैसे करना है जब यह चारो option आपको दिये हो और चारो ही option राइठ हो और उसके अलावा भी हो तो तो यह आप चूज का पावर हाँची ठीक है चालो पावर हाँची ठीक है कि अगर आप बात करते हो तो यह बहुत ही कॉश्चन है यह आपके क्या होंगे इन में DNA रन ने बोद इन खुद के dna प्रसें सोटे हैं और साथी साथी आधी चांक्ति हाँ कुझ की this यह basically अपने काम को खुदी किसीपर dependent नहीं हो एचिक इन में ATP का fighting for making बेसिकली वो सब यह स्टोर करके रख रहे हैं, ठीक? ठीक, so here we are completed our questions, इसके according बच्चे जितना अभी आपने पढ़ा हो, उसमें आप बहुत सारी शीजों को cover-up कर सकते, आसा नहीं था, सिर्फ we completed our questions, सो इसमें आपको, अगर आपने glance proper अच्छे से पढ़ा, तो उसमें सारे के सारे सवाल आपके सब सही हो जाएंगे, ठीक है, तो hopes हो कि आप सभी लोग वो practice भी कर रहे होंगे, तो उसमें ये करने के बाद वो सारे practice को भी करते रहेगा, ठीक, इसी तरीके से, तो again आपके अभी ये classes ऐसे ही चलती रहेंगी, ठीक है, तो अभी हम अपने segments को complete करते हैं, next segments आपका शुरू होगा, ठीक है, clear है, ठीक, तो यहाँ पर बच्चे आप हमेशा ध्यान रखेगा कि आपको इसी तरीके से अपनी classes को continue करना है, regular इसी तरीके से आपको अपनी classes को continue, regular देखना है, क्य कहा है, कहा है, support किया, same वैसे आपको आगे भी देती रहना है, ठीक है, चल, so हम अपी class को, sir को handover कर रहे हैं, तो आप sir के साथ proper continue करेगा, जिसे आपके again, और तैयारी जो है वो और अच्छी हो पाए, ठीक, चल, नमस्कार मित्रो, मैं इंजिनियर सुनील कुमार, एक एजूकेशन के यूटूब चैनल पर, आप सभी लोगों का श्वागत यहों अभिनेंदन करता हूँ, आप सभी लोग जल्दी से जल्दी लाइब आजाएगे, और हम लोग प्रारम करते हैं, क्रास को, पहले क्यूशन की ओर अग्रसर होते हैं, और इस प्रकार के आपके BPSC में प्रेस्ट पूछे गए, बहुत बहतरीन और बहुत कांसेट के साथ, चलिए देखते हैं, पहला क्यूशन आपके समझ है भी, पहला क्यूशन है, तो निमलिखित मेंशे, निमलिखित मेंशे, कौन सा कारक संभावित रूप से भारती अर्थविवास मुद्रा इस्फिती जनीत मंदी में योगदान करता है, सरकारी खर्च में बृधि के कारण उच मुद्रा इस्फिती दबाव, अर्द्योगिक उत्पादन में गिरावट और आर्थिक विक्यास में सुस्ती, कुल मांग और उब्होगता खर्च में कमी, गरेलू मुद्रा की विद्धी के खर्च में कमी, नीचे दिये गए कुड का प्रियोग कर सही उत्तर चुनिये, एक और दो, दो और तीन, एक, दो, तीन, चार, एक, दो, तीन, चार, अब हम बात करते हैं भाई, अब हम बात करते हैं, कांसेप्ट की यहाँ पर बात क्या जा रहा है मुद्रा इस्फिती जनितमंदी तो मुद्रा इस्फिती जनितमंदी किसे तहते हैं समझेगा मुद्रा इस्फिती जनितमंदी मुद्रा इस्फिती जनितमंदी यहाँ पर दो सब्दो सो मिलकर बना है यहाँ पर मंदी की बात क्या है दोनों जब मुद्रा इस्फिती और मंदी क्या हो साथ साथ हो जब महंगाई और मंदी दोनों साथ साथ हो उसे हम क्या कहते हैं वेटा उसे हम इस्टाइग फ्लेशन कहते हैं इस्टाइग फ्लेशन उसे हम क्या बोलते हैं इस्टाइग फ्लेशन जी हाँ उसे हम क्या बोलते हैं इस्टाइग फ्लेशन कहते हैं अब देखते हैं यहाँ जो है दो सब्दों के बारे में चर्चा करते हैं कि मुद्राइस्पिती एमम मंदी मुद्राइस्पिती का मतलब होता है वस्तुओं एमम शेवाओं की कीमत में बृधि वस्तूओं एवं सेमाओं के कीमत में बृध्धी वस्तूओं एवं सेमाओं के कीमत में बृध्धी जो है वह रोजगार के कारड नहीं हो रहा है तो यहाँ पर वस्तूओं के अगर बात क्या जाए यहाँ पर मांग में बृध्धी की कारड तो यहाँ मांग में बृध्धी की कारड जो है वस्तूओं एवं सेमाओं के कीमत मे ब्रिद्धी नहीं हो रहा है, यहां मांग में, जो मांग में ब्रिद्धी के कारण वस्तूँ एम सेमाओं के कीमत में ब्रिद्धी नहीं हो रही, इसके अलावा कोई और कारण कोई, क्योंकि यहां पर मंदी है, मंदी के समय अगर मैं बात करूँ तो मंदी के समय बेरुजगा प्रिद्धी होता है अर्थात आय में कमी आती है आय में कमी आती है आय में कमी आती है आय में कमी आने के करण किसी विवेक्ति की जो क्रेच हमता है क्रेच हमता में कमी आती है जो पर्चेजिंग पावर है purchasing power decreases purchasing power decreases तो purchasing power में कमी आती है अब जब purchasing power में कमी आएगी ताद पर ये हुगा कि मांग में क्या आगी बेटा कमी और यहाँ पर वस्तुओं यह हम सिमाओं के कीमत में क्या हो रहे बेटा वृद्धी हो रही है लेकिन मांग के कारण नहीं यह असपष्ट हो गया मांग के कारण नहीं बेटा यह आपका असपष्ट ध्यान समझे मांग के कारण नहीं अब बात क्या जाए तो जब विरुजगारे में बृद्धी होगी आए में कमी होगी आए में कमी होने के कारण पर changing power में कमी है मांग में जब मांग में कमी आएगी तो आप बताएं गरत Schulay होगी प्रॉज़ आएगी उत्पाथन को के उत्पाथन में परॉडग्जन कि कर रहा वेटा है डिक्रीज कर रहा है अब बात क bombers क norm Мы a कि जो growth rate है तो growth rate में क्या आएगी बेटा growth rate में कमी तो यहां से अस्पष्ट हो गया कि जब जब महंगाई के साथ साथ बेरोजगारी की दर उच हो एवं growth rate में कमी आई ऐसी इस्तिती को क्या बोलते है stack inflation तो यहां पर देखती है बेटा थोड़ा और आगे बढ़ते हैं तो यहां पर अगर हम आप से बात करें ठीक है तो यहां पर वस्तुओं इवं शेवाओं के केमत में जो ब्रिधी हो रहा किस के करण हो रहा लागत बढ़ने के करण लागत में बृधी के कारण, पर लागत में बृधी के कारण, और सरचनातमक मुद्रह इस्फिती के कारण, तो इस्टेकफलेशन की स्तिती में अगर मैं बात क्या अपसे करूं, तो इस्टेक्फलेशन की इस्तिती में, ठीक, तो इस्टेक्फलेशन की इस्तिती में, अगर हम आपसे बात करें, तो क्या होगा? महंगाई की दर उच्छ होगी, दूसरा है, बिरुजगारी उच्छ दर पर होगी, तीसरा अगर मैं बात करूँ, आर्थिक सम्रिधी दर में कमी, तो आर्थिक सम्रिधी दर में क्या आएगी? तो ये तीन क्रास्टर्स जो है, एक सात दिखाई देते हैं, ये तीन सितिया एक सात दिखाई देती है, और शामाने परिस्ति में आपसे कहा गया था, आपने एक ध्यान दिया होगा, फिलिप्स वक्र का, फिलिप्स वक्र और फिलिप्स वक्र है अलवानी फिलिप्स के द्वारा ये बताया गया एक बिर्टिश अर्थ सास्त्री थे अलवानी फिलिप्स अलवानी फिलिप्स तो अलवानी फिलिप्स के द्वारे ये बताया गया कि बिरुजगारी समान परिस्ति में बताया गया कि जो बिरुजगारी है बिरुजगारी और मुद्रा इस्फिति बिरुजगारी और मुद्रा इस्पिती जो है बिरुजगारी और मुद्रा इस्पिती तो बिरुजगारी और मुद्रा इस्पिती जो है अपोजिट संबंद है लेकिन यहां पर देखा जा रहा है अगर बेरुजगारी में बृद्धी होगी तो मुद्धरा इस्पिती में कमी होगी और अगर मैं बात करूं तो बेरुजगारी में कमी होगी तो मुद्धरा इस्पिती में क्या होगी प्रिद्धी होगी। तो लेकिन इस्टोड एक्फलेशन की स्त्थी में महेंगाई की दर उच्छ होती है, विरुजगारी की दर भी उच्छ होती है और जो ग्रोफ रेट है, growth rate में कमी आती है तीनों इस्टियां एक साथ दिखाई देते हैं तो जब कि समान परिस्टी में देखा जा रहा है यह समान परिस्टी है और समान परिस्टी में देखा गया कि विरुजगारी अगर समान परिस्टी तो समान परिस्टी में विरुजगारी एवं महंगाई जो है वह घ्या होता है अपोजित संबंध होता है बियुतक्रूमानपाती संबंध होता है ठीक आते हैं क्यूस्चन बेटा तो सरकारी खर्च में व्रिधी के एकारड उच मुद्रा इसपिति दबा होता बिलुकुल और सही है एकदम राइट उत्तर है वैटा राइट स्टेट्में है तारड जो है लागत में ब्रिद्धी तो लागत में अगर ब्रिद्धी होगा तो सरकारी खर्च क्या होगा बढ़ेगा तो अधोगी कुछ पादन में गिरावट होगी बिल्कुल बिक्यास में सुस्तिया की बिल्कुल सही है यह भी इस्टेट्मेंट कुल मांगा और भोग प्रश्न था बेटाए एकदम कांशेश्चिकल बीए प्रश्ची में आये हुआ प्रश्न था दोसरा है अरबियाई के बिदेशी मुद्रा भंडार में बिदेशी फौरन मुद्रा भंडार में निमलिकित में से कौन सा सामिल है ठीक है बिदेशी मुद्रा परसंपतियां सोना BCS, RR, अधिक्यार, FDR, ठीक है, आरच्छित, किस्त, इस्तिति, नीचे दिये पूट का प्रियोक कर सही उत्तर चुनिए, चले बताए बेटा ठीक, चले, अब बात क्या जो अर्वियाई की मुद्रा, जो अर्वियाई का, अगर मैं बात क्या जो भारत का बिदेशी मुद्रा भंडार है, तो भारत का बिदेशी मुद्रा भंडार, बिदेशी मुद्रा भंडार, तो भारत का जो बिदेशी मुद्रा भंडार है, वो किसके दोरह regulate किया जाता है बैटा किसके दोरह अरवियाई दोरह उसे regulate किया जाता है जी हाँ तो उसे अरवियाई के दोरह regulate किया जाता है अब बात किया जाए बिदेशी मुद्रा भंडार में अगर फारत बात किया जाए कौन कौन से तो बात किया जाए बिदेशी मुद्राएं जो फारें करेंसी उसे शामिल किया गया है बिदेशी मुद्रा को सामिल किया गया है यहाँ पर गोल्ड को सामिल किया गया है गोल्ड को सामिल किया गया है और बात किया जाए अगर बात किया जाए जो आरच्छित किस्त है ये किस्त के दोरा दिया जाता है बैटा I.M.A.P के दोरा International Monetary Fund अंतराष्टी मुद्रा कोस तो अंतराष्टी मुद्रा कोस के दोरा जो है फॉरन तो अगर बात किया जाए BCS RR अधिकार को जारी किया जाता आप समझेगा यहाँ पर अगर प्रश्ण किया जाए बैटा यह तो अगर आप सामिल किया जाता तो यह राइट उत्तरापका दी हो जाएगा लेकिन यहाँ पर एक चीज़े समझेगा अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर अगर बिदेशी मुद्रा भंडार में बृधि होगी, तो बिदेशी मुद्रा भंडार में ध्यान समझेगा, तो यहाँ पर अगर मैं बात किया जाए, तो बिदेशी मुद्रा भंडार, बिदेशी मुद्रा भंडार, बिदेशी मुद्रा भंडार के अगर हम बात करें वेटा, तो अगर बात किया जाए, तो यहाँ पर क्या जमा किया जाता है, विदेशी मुद्रा, तो यहाँ पर अगर बात किया जाए, दो है, एक भारती मुद्रा है, ध्याँ समझेगा, भारती मुद्रा, भारती मुद्रा, एक है विदेशी मुद्रा, अगर इश्कु अगर आप समझ में आ गया तो आपका प्रेशन जो है अंतराश्टी बेपार से कभी गलत नहीं होगा एक भारती मुद्रा है दूसरा है बिरेशी मुद्रा ठीक है भारती मुद्रा इंडियन मनी अब सोचिएगा ये दोनों अगर किसी की मांग में ब्रिधी होगी ति किसी की मांग में कमी होगी आप जानती होगे आर्थ बिवस्था के नियम के अनुसार जिस वस्ट की मांग में ब्रिधी होती है तो उसकी कीमत क्या हो जाती है बढ़ जाती है उसके तुलना में अन्य वस्ट की कीमत क्या हो जाती है घट जाती है अगर मैं एक्जामपल लो ध्यान समझेगा एक्जामपल के अगर मैं बात करो तो धीरे धीरे समझेगा अगर मैं बात करो तो अगर आप देखे होंगे एक आलू है ध्यान समझेगा अगर मैं आलू की बात करो पोटेटो की बात करो मैं आलू की बात करू, मैं पोटोएटो की बात करू, नहां समझेगा अब पोटोएटो, अब मालेजे जो आलू की कीमत है आलू की कीमत मालेजे 20 रुपया है 20 रुपया पर केजी 20 रुपया पर केजी अर्थात एक आलू को पर्चिच करने में कितना चुकाना पड़ रहा बीस रुपया नियाद समझें इसका मतलब यह हुआ कि अगर इसकी कीमत क्या हो गया पच्चीस रुपया हो गया एक केजी आलू की जो कीमत है कितना हो गया बढ़कर 25 रुपया हो गया तो 25 रुपया हो गया तिस्ता मतलब यह हो गई आलू की कीमत में बृद्धी हो गई आप क्या कहेंगे बेटा आलू की कीमत में बृद्धी हो गई जब आलू की कीमत में बृद्धी हो गई तो आप बताएंगे कहेंगे जो मुद्रा की मुल्य है मुद्रा की मुल्य में क्या आगे बेटा मुद्रा की मुल्य में कमी आगई अर्थात अगर आप से बात क्या जाए तो जो मुद्रा की बैलू है मुद्रा की ट्रह सक्ती में क्या आगे मुद्रा की ट्रह सक्ती में कमी आगे नहीं आप पहेंगे जो मुद्रा की प कीमत बढ़ रही आलो की वैलू बढ़ रही जिसकी डिमांड बढ़ती है उसी की कीमत भी बढ़ती है और दूसरे की कमपेरजन में अगर देखा जाए यहां पर किसका कमपेरजन किया गया और किसकी बात किया गया मनी की मुद्रा की कमपेरजन किया गया आप देखेंगे अग मनी की जो पर्चेजिंग पावर मनी की जो मुद्रा मुद्रा की जो पर्चेजिंग पावर हो क्या होगा घटे ठीक अगर इसी प्रकार अगर में बात करो अगर विदेशी मुद्रा भंडार में बृद्धी होगे इसका ताथ पर यह हुआ कि जिसकी भंडार में बृद्धी ह करेंगे और जो हमारे पास नहीं है तुस्ही का तुम्हेंड करूंगा तो अगर अगर हमारे पास foreign currency है अगर मेरे पास foreign currency है बेटा तो हम किसका demand करेंगे तो हम आप की बात किया जाए तो हम Indian currency का demand करेंगे जब Indian currency की demand करेंगे तो इसकी value क्या हो जाएगी बढ़ जाएगी इसकी value increase के लिए किसका ताथ पर यह हुआ कि भारती मुद्रा क्या होगी भारती मुद्रा अमेरी की डालर के पिछा अमेरी की डालर की तुल्ना में मजबूत होगा मजबूत होगा लेकिन अगर किसी कहरवस जो है फारन करंसी की अगर बात के अगर कमी हो जाएगी तो हमारे पास फारन करंसी कमी हो गया तो हमें किस की आशकता है फारन करंसी तो फारन करंसी विदेशी मुद्रा की आशकता है तो विदेशी मुद्रा में क्या हो जाएगी बे जाए कि उसकी डिमांड बढ़ेगे तो इसकी बैलू बढ़ जाए कि जिसकी परण जो है मुद्रा की बैलू में कमी आईगी तो यहां तक समन में आगे बेटा अब आगे चलते हैं क्यूस्टन को हमने बता दिया सारे चीजे आपको उत्तर भी हमने आपको बता दिया अब बाजरा उत्पादित करता है हरियाडा राजस्थान पंजाब उप्रियुक्त 만들 एकसी प्रीट मेंश्च पर उप्रोडी का मतलब है तो एक ही राजलो होगा ठीक है फशली की बात किया जाएं सारोडी का मतलब है जो प्रत्थम अस्थान पर है यहां से चीजे आप याद कि जो बाजरा वो किसके अंतरगत आता है बेटा मोटे अनाज के अंतरगत आता है किसके अंतरगत आता है मोटे अनाज के अंतरगत आता है जो बाजरा है वह मोटे अनाज के अंतरगत आता है क्लियर है? तो मोटे अनाज के अंतरगत आता है अब मोटा अनाज जो है किसी भी जलवाई में इसका उत्पादन आसानी से किया जा सकता है किसी भी जलवाई में किसी भी जलवाई में इसका उत्पादन आसानी से किया जा सकता है उस कड़वन्धी जलवाई में भी इसका उत्पादन किया जा सकता है उपोश्ड कड़वन्धी जलवाई में भी इसका उत्पादन किया जा सकता है समसी तोष्ड कड़वन्धी समसी तोष्ड कड़वन्धी जलवाई में भी इसका उत्पादन किया जा सकता है यहां की बात किया जाए अर्ध मरू अस्थली एवं मरू अस्थली जलवाई में भी इसका उत्पादन किया जा सकता है ठीक, तो इस जलवाई में भी इसका उत्पादन किया जा सकता है आसानी के शाथ अब बात किया जाए मिट्टी की अगर मैं बात किया जाए तो यहां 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 अगर मैं बात किया जाए कम उर्बर मिट्टी में भी कम उर्बर मिट्टी में भी इसका उत्पादन किया जा सकता है तो बात किया जाए ऐसा छेतर आपको कहां देखने को मिल लहा है तो आप कहेंगे गुरुजी ऐसा छेतर जो है राज अस्थान में देखने को मिल लहा है तो आप क्या लगा देंगे राजस्थान देख लो बात किया जाए तो राजस्थान देखो कितना अच्छा वहतर क्यूशन है हमने क्या का कांस्ट से अगर आप पढ़ते हैं तो आपका प्रश्ण गलत होने वाला नहीं है आपका प्रश्न कभी गलत नहीं होगा, अगर आप कांसिट से पढ़ते हैं, चलिए अगला प्रश्न है आपके, कांसराज मोटा अनाज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, राजस्थान, महाराश, तमिल्ला, उप्रियुक्त मेंशे एक से अधिक उप्रियुक्त मेंशे कोई नहीं, जल्दी आप लोग बताएं वेटा, जल्दी आप लोग बताएं, चलेगा, अब मैं बात कर रहा हूँ कि राइट उत्तर आपका क्या हो जागा वेटा, राज अस्थान अभी हमने पीछे इस पर बिस्त्री चर्चा किया, इसलिए कांसिट की बात जब प्रश्न के बारे में निमलिखित मेंशे कांसा कथन सत्य नहीं है, पूछा जाला कांसा कथन सत्य नहीं है, इसने वस्तूओं और सेवाओं में ब्यापार का विस्तार किया है, इससे प्रतेच विदेशी निवेश का प्रवाव बढ़ा है, निर्यात में ब्रिधी, आयात में ब्रिध EPG के नीतिये globalization अगर बात करों तो 1991 में कई बार पूछा जाता है, 1991 में एक नई आर्थिक सुधार नीत लाई ग ratios नई आर्थिक सुधार किया गया, तो नई आर्थिक सुधार नीत 1991 में लाई गया जिसमें बात मैं किया जाया, इसमें LPG की नीतियों को अपनाया गया लिबलाजेशन, प्रिवाटाइजेशन, प्रिवाटाइजेशन और ग्लोबलाजेशन उदारी करण, निजी करण, और बैश्वी करण अब इसके तहद का जो आयात निर्यात से सम्मंधित उदारी करण, मतलब जो नीतियां है, जो हमारा बैपार है बैपार को और सरल बना दिया गया तो जो आयात निर्यात से सम्मंधित नीतियों को सरल किया गया एवं परतिवंध को हटा दिया गया जो परतिवंध लगाये थे, उस परतिवंध को हटा दिया गया अर्थात आयात निर्यात से सम्मंधित जो कठोर नीतिया थी उस कठोर नीतियों को एकदम उदार बना दिया गया सरल बना दिया गया, अर्थात जो परतिवंध लगाया गया था कोई विदेशी कंपनी भारत में जो निवेश नहीं कर सकती इन इन छेतरों में निवेश नहीं कर सकती उन परतिवंध को क्या कर दिया गया, हटा दिया गया ठीक है तो उधार बना दिया गया आया तो निराय से संबंदी जो नीतिया थी उसे जो है सरल बना दिया गया अब बात करते हैं नीजी करर तो कुछ ऐसे से टर थे कुछ ऐसे छेतर थे जिसमें केवल सरकार का स्वामित था सिर्फ सरकार का क्या था बेटा स्वामित थो अब उन छेतरों में जो है उन छेतरों में निवेश एवं सरकार की अस्थान पर स्वामित नीजी छेतर को देना नीजी छेतर को देना है प्रिवेटाइजेशन का लाता तो बैस्वी करण के जो है बैस्वी करण गुलोबलाइजेशन तो बिश्व की अर्थव्यवास था को बिश्व की अर्थव्यवास था को डिश्टल के माध्यम से एक साथ जोड़ना एक साथ जोड़ना एक साथ जोड़ना है गुलोबलाइजेशन का लाता अब देखेंगे तो इससे वस्टू एम सेवाओं के बैपार का विस्थार होता तो आप पहेंगे राइट उत्तर सर इसने वस्टू एम सेवाओं में बेपार का विस्थार किया है इससे प्रतळ ब्रुद्धेशन निवेश का प्रवाव बड़ा है बिलकुल जो आर्था जब C.LPG की नीतियां अपनाया गया है तो इस समय जो भारत का आयात है वह निर्यात से अधिक है वह निर्यात से क्या है बेटा? अधिक है तो राइट उत्तर आपका क्या है? सी आपका गलत उत्तर है अर्थात निर्यात में जो है वह बृध्धी नहीं बलकि कमी हुई है आयात में बृध्धी हुई है चलिए अगले प्रेशन पर चलते हैं अधियोगी नीट सेंकल्प किस वर्स अपनाया गया था? 1956, 1954, 1952, 1950 कब अपनाया गया था? चलिए बेटा, पहले अगर बात क्या जाए? पहली अधियोगी नीट अगर भारत में बात कि रहे पहली या पर्थम अधियोगी नीट तो पर्थम अधियोगी की नीट 1948 में लागु किया गया था या अपनाया गया अपनाया गया था अब उसके बाद जो है अधियोगी की नीट संकल्प जो है कब अपनाया गया? अधियोगी की नीट संकल्प है 1956 1956 अपनाया गया था तो राइट उत्तर आपका क्या हो जाएगा बेटा? आपका राइट उत्तर एह हो जाएगा क्लियर है? चले है अन्पूरा योजना राशन काट किसके लिए है? ब्रिध वा गरीब लोग जो 65 रर से अधिक के हैं गरीबी रेखा से उपर जीवन अपन करने वाले परिवार उपरियुक्त मेशे एक से अधिक गरीबी रेखा के नीचे वाले परिवार उपरियुक्त मेशे पोई नहीं ठीक है? बताए बेटा चले है अन्पूरा योजना के अगर बात क्या जाए जो है अन्पूरा योजना अन्तियोदे अन्पूरा योजना अलाए दोनों तो वह ब्रिध वह गरीब लोग जो 65 वर्स से अधिक उनके लिए लागू किया गया उनके लिए लागू किया गया जिनके वह ब्रिध वह गरीब जो ब्रिध हो ऐसे बात के जाए जो गरीब हो गरीब के साथ जो ब्रिद्ध हो और ब्रिद्ध में जिसकी जो है आयू जो है पैसोट वर्स से अधिक हो जो गरीब हो गरीब के साथ साथ ब्रिद्ध हो और कितना ब्रिद्ध हो जिसकी उम्र जो है जिसकी आयू पैसोट वर्स से अधिक हो वह अनपूड़ा योजना का लाव उठा सकता है ये किसी समंदी चलता है बीपियल बीलो पावर्टी लाएं अर्थात इसके तहत अगर बात क्या जाए इस योजना के तहत इस योजना के तहत गरीबी रेखा से नीची जीवन यापन करने वाले परिवारों को सामिल किया जाता है एक है अंतियोदे अन्योजना तो अंतियोदे अन्योजना के अंतरगत अगर मैं बात करूँगा गरीबों में से गरीबों में से गरीब की पहचान कर गरीबों में से गरीब की पहचान कर पहचान कर परिवारों को परिवारों को परिवारों को लाब दिया जाता है अनाज उतलब्द कराया जाता है एक तो यह होगा तो यह आपके क्या है गरीबों में से गरीब की पहचान कर परिवारों को लाब दिया जाता है अनाज उतलब्द कराया जाता है तो यह राइट उत्तर आपका यह होगा इस प्रकार के आपके परश्ण बनते हैं चलेगा सरसिच्छा अभियान किष्णे प्रारम किया इंद्रा गांधी ने नरसिमहराओ ने अटल बिहारी भाचपेई ने उप्रियुक्त में से एक से अधिक उप्रियुक्त में से कोई नहीं अब बात के जाए सरसिच्छा अभियान अब बात के जाए तो सुरुगात कब हुई तो ये अगर देख लेंगे तो हमें पता चल जाएगे बेटा 2001 में इश्की सुरुगात है और कहा गया 6 से 14 वर्स के 6 से 14 वर्स के आयू के बच्चे को आयू के बच्चे को नीसुलक एवं अनिवार सिच्छा नीसुलक एवं अनिवार सिच्छा दिया जाएगा तो 2001 में 6 से 14 वर्स के आयू के बच्चे को नीसुलक एवं अनिवार सिच्छा उपलब्द कराया जाएगा या प्रदान किया जाएगा ठीक है अब बात किया जाएगा ये किसके द्वारा लागू किया गया था अटल विहारी भाजपेई के द्वारा राइट उत्तर आपका क्या हो जाएगा उस समें प्राइम मिनिश्टर आप क्या थे तत्कालिन प्रदान मंत्री अटल विहारी भाजपेई के द्वारा दो हजार एक मिशन सोधन कर जो है चास से चौदा वर्ज के आयो के बच्चों को निसुल के यहम अनिवार सिच्छा प्रदान किया जाएगा ठीक है बटा इसी के साथ हमारा प्रस्णावली समाप्त होता है तो आज की क्लास को हम लोग यहीं पर रोकते हैं अगले क्लास में हम लोग कांटिन्यू करते हैं तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद अगली क्लास आपकी जो है मैथ की होगी और रिजवान सर आ रहे हैं और आपके जानते आपके सुल्जे हुए प्यारे एवं मैथमेटिसियन जो है गर्टक के जो है आपके चहेते सर आपके सामने आ रहे हैं सर का स्वागत करते हैं आईए सर अभी आपने देखिए सर से इकोनामिक्स पढ़ा और ये देखिए बहुत अच्छी बात है सर एक इंजिनियर होके आपको इकोनामिक्स पढ़ा रहे है अभी तक आपने सायद एकाद दो लोगों को देखा होगा उसमें सर भी है कि एक बीटेक का बंदा आपको economics और जोगर्फी पढ़ा रहा है तो कितना अच्छा पढ़ाते होंगे यह आप समझ सकते हों क्योंकि इनका चहेता सब्जेक्ट यह है मेरे भाई तो आईए अब मैं इसी कड़े में आपको मैद पहाऊंगा मैं भी भाई बीटेक ही हूँ इसलिए मैं बेटेक की बीटेक की स्थिति को जानता हूँ चलिए कोई बात नहीं भी आई एफ सुरू करते हैं लोग अपनी मैद की क्लास को अब आपके पास कुश्चन के बात कुश्चन आने वाले हैं और मैद की धुवाधार कुश्चन जैसे आप त्रिकी करते थे उसी कड़ी में आज आपको और भी मिलेंगे मेरे भाई कोई प्राब्लम नहीं है आईए पहले कुश्चन पर हम लोग चलते हैं और पहले कुश्चन की ओर बढ़ते हैं मेरे भाई तो देखिए पहले कुश्चन पर आप आईए तो पहला कुश्चन आपके समझ आ चुका है और देखिए इस पहले कुश्चन को हम लोग साल्व करते हैं ये पहला कुश्चन आपका था समझिए अंडर रूट आपको दिया ह एक क्यावन का स्कॉयर माइनस 49 के स्कॉयर का मान क्या होगा देखिए अंडर रूट भी है और दोनों जगे आपका स्कॉयर भी लगा हुआ है मेरे भाई तो इसकी बैलू आपको निकालना है और वह भी पॉइंट में निकालना है तो देखिए अब इस कुश्चन को हम लोग साल्व करते हैं और इस कुश्चन को साल्व करना सुरू करते हैं अंडर रूट एक क्यावन के स्कॉयर माइनस 49 के स्कॉयर इसका मान आप निकालेंगे कैसे निकालेंगे देखिए आपने एकदम सिंपल में मैं आपको बताने चल ला हूँ एकदम छोड़ी क्लास में आपने पढ़ा होगा a स्कॉयर माइनस b स्कॉयर तो एक ब्रेकेट में a माइनस b और एक ब्रेकेट में a प्लस b यह होता है मेरे भाई, तो वही चीज आप ले लो, तो देखो, यह आपका हो गया, 51 प्लस 49, दूसरे ब्रेकेट में हो गया, 51 माइनस 49, यह आपका हो गया, तो इसको अगर आप ले लेते हैं, 100 और 2, बस काम खतम मेरे भाई, 10 का वर्गमूल, 10 का वर्गमूल, 10 का वर्गमूल, 10, 10 अंडर रूट 2 हो गया, तो जब यार 10 अंडर रूट 2 हो गया, तो अंडर रूट 2 का मान क्या होता है, 1.41, तो 14.41, तो आपसन नमबर A मेरे भाई, इसका एंसर यह हो गया, तो देखिए, आपसन नमबर आपका A, आपक 14.414 आपका होता है तो देखिए यह आपका एंसर हो गया 14.414 अब देखिए आफ्शन नंबर ए मिल गया एकदम सिंपल यह आप निकल लिया इसमें लगता है किसी कोई प्राब्लम नहीं हुई होगी तो आईए हम लोग एकदम दूसरे कुश्चन पर चलते हैं जो आपका वर्क एंड टाइम से रिलेटेड है मेरे भाई तो मैंने आपको इस टाइप के कुश्चन को कई तरीके से बताया था तो देखिए जब आप इस कुश्चन की बात करेंगे तो देखिए कुश्चन आपका है 12 पुरूस या 18 महिलाएं एक खेत को 14 दिन में काट सकते हैं तो 8 पुरूस और 16 महिलाएं कितने दिन में काट सकते हैं तो मेरे भाई इस कुश्चन को आप साल्व करिये इस कुश्चन को हम लोग साल्व करते हैं तो आईए इस कुश्चन के सलूशन पर हम लोग चलते हैं तो इस कुश्चन को हम लोग साल्व करेंगे मेरे भाई तो देखिए दिया है 12 पुरूस या 18 महिला एक खेत को 14 दिन मे काट सकते हैं तो समझे आपको इसके लिए मैंने जो आपको ट्रिक बताया था ओ तो रहे गई मेरे भाई आज मैं एक ट्रिक और इसके लिए नहीं बताऊंगा ठिक जैसे भी इस टाइब का कुश्चन आपने किया था यह मॉण डीवन पर किया था और डिवाइड करने वाले प्रिक बताया था आज इसको मैं एक और तरीके से कराऊंगा तो देखिए पहले आप इस कुश्चन को समझे यह कुश्चन जो आपको दिया गया है कि 12 पुरूस या 18 महिला एक खेत को 14 दिन में काट सकते हैं 12 पुरूस या 18 महिला तो 12 यम हमने ले लिया बराबर 18 डबलू तो यह देखिए 6 दूनी 12 और 6 तरीक 18 यानि दो आदमी का काम तीन औरतों के काम के बराबर हैं पहले हम बेसिक से आपको बता देते हैं तो देखिए बेसिक से आप जब करते हैं तो इसको पहले बेसिक से कर लिजिए फिर उसके आगे मैं बता रहा हूँ तो देखिए आप पुरूस और सोला महिला हैं उस काम को कितने दिन में करेंगे बारा आदमी और अठारा ओरतें किसी काम को 14 दिन में करती है तो यहां पर अधमियों का काम और 18 ओरतों का काम आपस में बराबर है 12 आदमियों का काम और 18 आदमियों का काम बराबर है 2M बराबर 3W तो यहां पर M1 D1 वाला concept लगा लो मेरे भाई तो M1 D1 is equal to M2 D2 तो आप देखो M1 में मानलों मैं पुरूस को ही रख लेता हूँ 12 आदमियों रख लिया D1 कितना है 14 M2 हमने ले लिया 8 पुरूस 8 M हो गया प्लस 16 W हो गया तो यह आपने ले लिया तो देखिए समझे 12 M 12 आदमि 14 दिन में करते हैं और 8 आदमि 16 आदमियों उस काम को कितने दिन में करेंगी तो यही मैं D2 मान लेता हूँ मेरे भाई यह मान लेता हूँ D2 कि यह D2 दिन में करेंगे दोनों तरब तो चार दुनिया 8 kg बराबर तीर चारती है रहता डबलू 9,2ements 12 बराबर बराबर तो 12 डबलू हो ग एँच्वान इंटू 14 बराबर यह आपका अट डूत कि जगह अपका कि यह ंपने लेलिया 8 यम अब आपको दिया कितना है 16 16 और तो को निकालना है तो यहीं से आप निकाल दो और तो को यम में बदल दो मेरे भाई तो देखो 3 by 2 by 3 यम ले लो 2m by 3 is equal to w तो 16 एक और बराबर इतना तो 16 और को ले लेना है तो 2m into 16 by 3 यह आपने ले लिया तो 8m plus 16 दोनी 32m बटे 3 into d2 पहले बेसिक से कर लो आप तो यह आपका हो गया मेरे भाई तो 12m into 14 is equal to 16 आप ले लोगे तीन दो च्छा चार दो च्छा और तीन दो पांच च्छापन च्छापन एम बटे 3 into d2 यह आपका हो गया यह हम से हम 14 से काड़ दो चार बार में चार तीन इबारा तिन त्रिक का नौ तो d2 is equal to 9 यह हमने बेसिक से कर दिया तो मेरे भाई जब इसको हमने बेसिक से कर दिया तो यह नौ आ गया अब यह question का answer आपको नौ मिलगया मेरे भाई यह बेसिक से आपने किया तब अब हम लोग यसी को pushya करते हैं अब अपने trick अगर करते हैं मेरे भाई तो देखिए अब मेरे ट्रीक पे दो हमारा trick जो होगा इस type के question के लिए यह बहुत ही सांदार होगी और उस सांदार ट्रिक से हम लोग इसको साल्व आउट करेंगे तो देखें मेरे भाई तो सांदार ट्रिक से आप इसको निकालिए तो यह बहुत ही सांदार तरीके से आपका होगा तो कुश्यन अब हम लोग ले लेते हैं इसके लिए देखें यह कि यहां पे ट्रीक अब हम लोग शुरू करते हैं जो ट्रीक है उस्ट्रीक के कार्णिंग हम लोग ले लेते हैं बारा यम बराबर अठारा डवलू को च्छा दुनी बारा च्छा त्रीक अठारा यम अपांड डब'loo वराबर 3 By 2 मेरे भाई तो जब यह थ्रिवाइट्व हो तो 12 गुले 3 और D 14 है इसकोल 2 इधर 8 पुरूस है तो 8 तरीक 24 प्लस 16 दूनी 32 इंटू D2 बस यहीं से आपका काम हो जाएगा तो 12 गुले 3 गुले 14 बटे यह आपका 6, 56, 14, 4, 56, 4, 3, 2, 3, 3, 9 बराबर D2, D2 की बेलू 9 तो इससे भी मेरे भाई आप निकाल सकते हैं तो इससे भी आपका यह कुश्चन साल्व हो जाएगा इस पे भी आप करना चाहें तो कर सकते हैं तो इस तरीके से हम इसके कार्डिंग भी इस कुश्चन को मेरे भाई साल्व कर सकते हैं तो यहां तक आपका यह Queshyn हो जाएगा अब आइए हम लोग अगले Queshyn पर चलते हैं अगले Queshyn की एकारडिंग इसको करते हैं तो देखे यह आपका गए D2 अब इसके एकारडिंग हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखे आपका जो आपका Queshyn है बहुत ही सांदार Queshyn है next question अगर आप ध्यान दीजिए तो ए अपान बी की पावर 2x-3 बी अपान एक की पावर x-3 तो x का मान होगा मेरे भाई तो देखें यह question बहुत ही यह question बहुत ही सांदार है इस question को हम लोग उतने ही सांदार तरीके से करते हैं तो देखें मेरे भाई इसके solution पर आप आओगे a अपान बी की power 2x-3 is equal to a upon b की power minus x plus 3 हो जाएगा sign बदल जाएगा a upon b बराबर a upon b अब देखो अगर दोनों का base सेम हो जाएगा मेरे भाई जब दोनों का base सेम हो जाएगा तो 2x-3 is equal to minus x plus 3 यह आपका हो गया 3x is equal to 6 3x is equal to मेरे भाई 2 3x की value आपको 2 मिलेगी तो देखें मेरे भाई x की value आपको 2 मिलेगी जो की आपने एकदम simple तरीके से कर लिया अब देखो यह तरीका था इसी को अगर मान लो इस तरीके से हम लोग कर लेते हैं इसी तरीके से अब आप देखें मेरे भाई इस question को आप कैसे साल्व करेंगे इसको साल्व करने का एक और तरीका है ओ तरीका क्या है उसके कार्डिंगर आप लेते हो इसको तो देखें इस question को वाई जे ट्रिक हम लोग ले लेंगे तो जब आपका क्या हो जाएगा आजे ट्रिक जब हम लोग ले लेते हैं तो देखे जैसे अभी हमने आफसर नमबर ये किया अब इसमें आपको ये नहीं अब बैलू पूड कर लिजिए देखे पहले सबसे छोटी बैलू पूड कर लिजिए a upon b 2 minus 3 is equal to b upon a देखो ये खमने लिया 1 minus 3 तो इधर minus 1 आया इधर minus 2 आया इसलिए ये आपका नहीं होगा तो देखे अगला अगला हम लोग ले लेते हैं अब तुल लेके रखे देख लो a upon b की power 2 into 2 minus 3 is equal to b upon a की power 2 minus 3 a upon b की power minus 1 a upon b की power इधर आपका इधर plus 1 है तो इधर उल्टा जब कर देंगे तो plus 1 इधर भी आ जाएगा मेरे भाई तो ये किस पे हुआ 2 पर तो इस तरीके से आप इसको option रखके भी मेरे भाई option को चेक करके भी कर सकते हैं तो इस तरीके से आप इसका option का यूज करके भी इस question को बहुत ही simply solve कर सकते हैं मेरे भाई तो इस तरीके से ये question आपको हो जाएगा तो देखिए अब हम लोग अगले question की ओर चलते हैं अगला question अगर हम लोग ले लेते हैं तो अगले question की ओर अगर आप चलेंगे ये question number हम लोगों का थर था मेरे मेरे दोस्त अब question number four पे आते हैं तो देखिए, question number 4 जो है, आपका बहुत ही सांदार question है, इस question number 4 को हम लोग देखते हैं मेरे भाई, तो उतने ही सांदार तरीके से हम लोगों को भी करना है, तो देखिए, question number 4 पे चलते हैं, एक तिर्भुच की भुजाईयों, भुजाओं के लंबाईयों का अनपात दिया है, समझो मेरे भाई, पहले आप इसको basic से करो, फिर आपको मैं बता रहा हूँ, बहुत ही simply आपका लोगे, तो देखिए, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, दिया क्या है, एक तिर्भुच की भुजाओं की लंबाईयों का अनपात, मेरे भाई, आप देखो, यह तिर्भुच क तराबर 25 आ रहा है, तो यह राइट रेंगल बन रहा है, समकोन तिर्भुच बन रहा है, तो अगर आप basic से ले लो, A, B, C आपने ले लिया, तो यह आपका क्या होगा, 3X, यह 4X और यह 5X, 3X, 4X और 5X, यह आपका हो गया, 3X, 4X और 5X मेरे भाई ले लिया गया, तो अग इसका परीद दिया है, तो परीद क्या होती है, A, B, C, is equal to 144 cm, तो अब देखिए, 5X plus 3X plus 4X is equal to आपका 144 cm, तो यह आपका हो गया, 5, 4, 9, 3, 12X, बराबर 144 cm, तो X बराबर आपका हो गया 12 cm, मेरे भाई, तो 12 cm, तो अब X की बेलू, आपकी 12 cm, तो यह आपका हो गया, बरतियाई, 36, 24, 48, यह आपका हो गया 36 cm, और यह 48 cm, अब छेत्रफल होगा, समकोण तिर्भूज का छेत्रफल, समकोण तिर्भूज का छेत्रफल बराबर, प्या होगा, एक बटे दो, तीन एक्स इंटू चार एक्स, तीन एक्स इंटू चार एक्स, मेरे भाई, वन बाई टू तीन, तीन आप काट लोगे, तो बरतियाई, 36, आपका है, बार चोग कन तालिस, यह आपका हो गया, दो सिकार तो गया, अठार, अठार अठे, एक्सु चोग आलिस, तो मेरे भाई, आप देखो, अठार, ठेक्स, ऑज़ोग आलिस, चार लिको, चाहओता, अठार, चोगब इस तरीके से हम लोगों को निकल लिया, तो मेरे भाई, आप इस तरीके से न करके, अब आप इस तरीके से ना करके और आसान तरीके से कर लिजिए तो देखिए अब आसान तरीके से आप अगर करते हो तो आसान तरीके से भी ये कुश्यन आपका सिंपली साल्व हो जाएगा तो देखिए मेरे भाई, इसकी अगर बात आप करेंगे, तो आपका है, जैसे देखिए, परिमाप आपका लेते हैं यहीं से, देखिए, अब जो ट्रिक का यूज कर देना है, यहीं से आप कर लो, इसको जोड़ो, चार, तिन, साथ, पाच, बारा, बारा बराबर 144, तो एक ब बराबर 12 हो गया, तो अब यहीं पर 6 फल होगा, चेतर, तिर्भुच का चेतर फल, बराबर, देखो, एक बराबर 12 आगया, तो एक बटे दो लो, यही, यह बड़ा वाला टन होगा, इसको नहीं लेना है, बारतियां 36 हो गया, और बार्चोग 49 हो गया, दो से कारते हैं इसक आपका वही 864 cm2, 864 cm2, आफशन नंबर C मेरे भाई, तो यहां से भी आपका आफशन नंबर C आगया, तो इस कुश्चन को भी हम लोग साल्व करते हैं, तो उसी तरीके से हमारा अंशर आपका मिले आएगा, तो देखे, यहां तक हम लोगों ने कर लिया, यह कुश्चन आ पफ़िप चलते हैं अब देखिए अब यहां पे हम लोग आ जाते हैं तो देखिए कुश्यन नंबर के कुश्यन नंबर हम लोग ले लिये फोर आपका हुग जया अब देखिए कुश्यन नंबर 4 कि बाद हम लोग चलते हैं question number 5 पर तो मेरे भाई question number 5 को हम लोग solve करेंगे तो कैसे करेंगे इसको आप देखिए जैकि एक बित और एक वर्ग के छेत्रफल समान है देखिए आपको यह दे दिया है एक बित और एक वर्ग के छेत्रफल आपस में क्या है समान है एक बृत और एक वर्ग के छेतर फल आपस में क्या है मेरे भाई समान है तो जब यह समान है तो बृत की वर्ग की भुजा और बृत की त्रिज्या का आपस में अनपात क्या होगा समझे पहले आप देख लो पहले आप एकदम बेसिक से इसको देख लो मेरे भाई इस कुश्चन को हम लोग एकदम बेसिक से देख लेते हैं जैसे ये कुश्चन दिया है आपको दिया क्या है एक बृत और एक वर्ग के छेतरफल समान है जैसे देखो ये मान लो हमने एक वर्ग ले लिया A, B, C, D इसकी भुजा हमने A ले लिया और एक हमने बृत ले लिया अनुपरत नहीं मेरे भाई यहाँ पर अनुपाद होगा अनुपाद अनुपाद पुछा है ठीक कोई बात नहीं है ये अनुपाद हो गया तो अब देखो इसको अगर हम लोग ले लेते हैं A, O, B तो A, O, O, B, O, B, O, R यह आपका होगया बृत की त्रिजिया अब देखो AO is equal to OB is equal to R इसे हम लोग बोलते हैं बृत की त्रिजिया अब देखो मेरे भाई जब ये बृत की त्रिजिया है तो आप ले लेंगे यहाँ पे अगर आप लेते हैं तो वर्ग का छेत्रफल आप ले लोगे वर्ग का छेत्रफल बराबर बृत का छेत्रफल यानि वर्ग का छेत्रफल बराबर बृत का छेत्रफल आपको दिया है कुशन में तो मेरे भाई जब वर्ग और बृत का छेत्रफल है तो वर्ग का छेत्रफल क्या होता है a square बृत का छेटफल πाई r square तो a अब देखो यहाँ पे a square upon r square is equal to πाई upon 1 है मेरे भाई इसी को थोड़ा सा साल्व कर लो a upon r का whole square is equal to πाई upon 1 तो a upon r is equal to under root πाई upon 1 तो यानि under root πाई ratio 1 option number b यह आपका option number b आ गया मेरे भाई तो इस question को हम लोगों ने basic से कर लिया अब देखे direct अगर हम लोगों को लेना है तो इस question को हम लोग direct भी कर सकते हैं तो इस question को direct भी करते हैं अब देखे इस question को direct हम लोगों करना होगा तो हम लोग कैसे करेंगे तो इस टाइप के question को आप डारेक्ट भी निप्टा सकते हैं देखिए अब जैसे अगर हम लोग आते हैं इसी question पे आपको जो यही दिया था एक ब्रित और एक वर्क के छेतफल क्या है आपस में समान है तो उनकी भुजा अब देखो जैसे भुजा कर आप लोग यह छेतफल a square और इधर आप ले लो i r square square वाले को एक तरफ करो बाकी को अधर रख दो a square r square pi तो इसी को a upon r square 2 under root pi upon 1 आफसन नमबर a हम लोग इससे भी कर सकते हैं आईए next question की तरफ चलते हैं यह question और अच्छा है और जबर जस question है मेरे भाई इसको आपको थोड़ा सा ध्यान से पढ़ना होगा इस question को आप पढ़ेंगे तब समझ में आएगा एक सम चतुर भुज के यदि एक सम चतुर भुज के एक बिकन की लंबाई दूसरे बिकन की लंबाई का 80% है यदि एक सम चतुर भुज आपने अगर ले लिया तो देखे यही दिया है कि यदि एक सम चतुर भुज के एक बिकन की लंबाई दूसरे बिकर्ण की लंबाई का 80% है तो सम्चतुर्भुच का छेतफल बड़े बिकर्ण के वर्ग का बड़ा जो बिकर्ण है उसके वर्ग का यक्स गुना है तो जहां यक्स का मान होगा यानि इन सम्में आपको यक्स का मान निकालना है तो पहला काम ये आप करिए, पहला काम आपके ये है कि पहले आप इसको basic सिक्दम समझ लेजिए, फिर मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए जैसे अगर आप सम्चतर भुज ले लेते हैं, जिसको हम लोग rhombus बोलते हैं इसकी चारों भुज आपस में क्या होती हैं, बराबर होती हैं, और इसके बिकर्ण एक दूसरे को 90 पर intersect करते हैं, ये, यहाँ पर ये आपका 90 होता है, तो अगर मालो AC, AC एक बिकर्ण है, हमने AC स्कुल टू, PX गुना आपको दिया है, तो हम लोग एक काम ये करते हैं, AC को D माल लेते हैं, या D1 माल लेते हैं, जिसके टम में दूसरे को भी निकाल देंगे, AC स्कुल टू, आपका D हो गया, तो BD जो होगा, इसी का 80%, तो 80% का मतलब 4 बड़े 5 होता ही है, आप जानते ही हो, 20 से कार दोगे, 4D अपान 5, ठीक, ये आपने ले लिया, ये परसेंट में आपने पढ़ाई है, तो अब देखिए, इसमें कहा क्या है, कि यदि एक सम्चतुर भुच के एक विकान की लंबाई, दूसरे विकान की लंबाई का 80% है, तो सम्चतुर भुच का छेत फल, बड़े विकान के वर का, दोनों विकान मिल गए, अब छेतर फल क्या होता है, 1 by 2, D, दोनों विकानों का गुड़न फल, पहला विकान D, दूसरा विकान 4, D by 5, ये आपका हो गया, सम्चतुर भुच के छेत फल, बराबर 1 बटे 2, इंटू उनके विकानों का गुड़न फल, ये ही होता है मेरे भाई ये आपका हो गया, आप देखो, बड़े विकान का वर्ग, D square into X, ये ही आपको दिया है, तो आप समझो, D, D, D square cancel 2, 24, दो बटे 5 बराबर, देखिए इसको आप लेंगे, दो बटे 5 बराबर आपका X, X की वैलू, क्या जायेगी मेरे भाई, दो बटे 5, ये ही आपका एंसर आगया, तो आप इसको देखिए जल्दी से, इसमें जो चीज़ें आपको ना समझ में हाई हो, बताइए, फिर हम लोग आगे चलते हैं, अगले question की ओर चलते हैं, अगले question को करेंगे, छेत्र फल, समझत उर्भुच का यही होता है, 1 by 2, D1 into D2, इसकोल 2, D2 आपको दिया ही है, इसी question को आप trick मान, trick से भी कर दो, ये सब लेने की कोई जरूते नहीं है, फिगर उगर बनाने का कोई ताम जहाम नहीं रहेगा अपने पास, इस question को आप direct भी कर सकते हो मेरे भाई, तो आईए, अब इसको जैसे अगर हमें direct करना होगा, तो हम कैसे करेंगे, तो देखो direct करना है, तो ये बड़े वाले विकर्ण को 100 मान लो, छोटा वाला विकर्ण 80 हो जाएगा, क्योंकि 80% कहा है, 100 का 80% 80 हो गया, बस काम खतम, into x, बड़े विकर्ण के वर्ण का x गुना कहा है मेरे भाई, तो ये ही से आपको हो जाएगा अब देखो, 100, 100 cancel कर लो, 100 बचा है, 1 by 2, 80 into 100 is equal to x, 1 0 स 1 0 काट दो मेरे भाई, 2 से काटो 4, 2 से काटो 2 और 5, 2 बटे 5 बराबर x, इससे भी वही आपका आजाएगा, इसमें आपको ना फीगर बनाना है, ना कुछ सोचना है, डारेक्ट आपका मिल जाएगा, तो इस टाइब के कुश्चन को आप डारेक्ट ले सकते हो, चलिए, अब हम लोग अगले कुश्चन पे चलते हैं, अगले कुश्चन की ओर बढ़ते हैं, या इसी को एक तरीके से और भी आप कर सकते हो, सिंपल में, जब ऐसा कुश्चन दे, आधा तिहाई कुछ भी करें, तो अगर हम लोग बड़े विकण को सौ मानते हैं, तो उसका आधा ले लेते हैं, पचास, छोटा विकण असी, छोटा विकण असी, तो पचास गुड़े, असी, बटे, 100 का इसको आयार बराबर एक्स, एक, एक, दो, दो-जीरो कैंसिल, चार दुनियाड पचीस, पचिवों पचीस, दो बटे 5, बराबर एक्स, दो बटे 5, बराबर एक्स, इससे भी आप वही चीज को ला सकते हो तो ये आपके एकदम सिंपल से ट्रिक होती है जब बड़ा बिकन दिया जाता है तो उसका आधा लिया जाता है चोड़ा बिकन जितने परसंट में रहता है मेरे भाई उसको हम लोग ले लेते हैं आईए फिर अगले कुश्यन पर चलते हैं अगला कुश्यन आप पढ़िए और देखिए अगला कुश्यन और आपका सांदार है इस कुश्यन को आप साल्ब करने की कोशिश करिए अगर हो जाता है तो ठीक है नहीं होता है मेरे भाई तो मैं आपको बताता हूँ ध्यान दिजिए अगला कुश्चन आपके पास स्कीन पर है इस कुश्चन को आप मेरे भाई देखो जल्दी से और इसको साल्व करने की कोशिश करिए अगर हो जाता है तो ठीक है नहीं होता है तो मैं आपको इसको बता रहा हूँ चलिए इस कुश्चन को हम लोग साल्व करते हैं मेरे भाई इस कुश्चन को हम लोग साल्व करते हैं और उसी طریقे से साल्व करके इसको हम लोग साल्व करके जैसे अभी तक हम लोगों ने कुश्चन को किया मेरे भाई उसी तरीके से उसी फार्टमेट में आप इस कुश्चन को निप्टाओगे मेरे भाई तो आओ सभी लोग अब हम लोग इस कुश्चन की ओर चलते हैं अब इस कुश्चन की बढ़ते हैं यह कुश्यन आपका है एक बृत्ता कार बृत्त कार बृत्ता कार आप ले लो एक बृत्ता कार की आंतरिक परिधी 440 मीटर है उसके चारो और बने ट्रेक की चोड़ाई देखिये उसके चारो और बने ट्रैक की चोड़ाई 14 मीटर है तो वाय बृत का ब्यास है मेरे भाई वाय बृत का ब्यास हम लोगों को निकालना है वाय बृत का ब्यास हम लोग लेंगे तो देखे इसको आप समझे एक बृता कार की आंतरिक परीधी यह आपका है इसके चारो और देखे, O A, O A is equal to आपका हो गया R, अब यहाँ पे अगर हम लोग ले लेते हैं मेरे भाई, ट्रेक जो है, यह बृत्ता का ट्रेक आपका यही है, यह बृत्ता का ट्रेक है, ठिक, अब यह माल लिजे, ट्रेक जो जाएगी, तो जब यह बृत्ता का ट्रेक जो आपका ट्रेक है, तो अब इस प्रेक जो अब लोग उसी तरीके से साल्व कर लेते हैं, देखे, O A A A dash तो देखिए इसमें कहा क्या है अगर O A बराबर R है तो 2 pi R is equal to कितना? 440 2 pi R बराबर 440 है तो 2 pi R बराबर 440 है तो 2 हमने ले लिया pi की value 22 by 7 into R is equal to 44 तो ये 44 से काटेंगे 10 R बराबर आपका हो गया 70 R की value आपके पास 70 है तो देखिए जब R की value आपके पास 70 है तो ये 70 हो गया और ये 14 हो गया ये यहां से यहां तक 14 हो गया अब देखिए Y बृत का ब्यास क्या होगा? तो Y बृत की तरिज्या जो है Y बृत की तरिज्या Y बृत की जो तरिज्या है वो 84 है Y बृत की तरिज्या जो है वो 84 आपकी हो गई तो जब Y बृत की तरिज्या हमने 84 ले लिया तो Y बृत का तो देखिए Y बृत का ब्यास हम लोग ले लेंगे मेरे भाई तो Y बृत का ब्यास आपका हो जाएगा ब्यास आप लेंगे बृत का ब्यास ब्यास बराबर 84 का दो गुना टू इंटू एट टू फेवर एट आट दूनीट सोला आपका हो गया एक सो अंसर तो आपसर नंबर ए तो मेरे भाई ये आपका आपसर नंबर ए मिल गया यही आपका answer हो गया यह आपका option number A हो गया यही आपका answer है मेरे भाई तो इस तरीके से हम लोग इसको solve कर लेंगे चलिए अब अगले question के ओर चलते हैं अगले question के ओर बढ़ते हैं अगला question अब हम लोग लेते हैं तो आईए मेरे भाई अगला question आप लोग है ठिक अगले question पर आते हैं तो यह हम लोग कर लिए और अगर इसी को आपको direct भी करना है तो आप समझे इस question को भी हम लोग direct कर सकते हैं जब आप इसको direct करेंगे तो कैसे करेंगे आप समझे मेरे भाई देखिए question number question number 7 को आप direct करते हो तो आप कैसे करोगे direct से करने के लिए भी इस question को आप देखोगे मेरे भाई तो देखे आंतरिक आंतरिक तो 2 pi r is equal to 44 दिया है direct आप लिख लो 440 2 into 22 by 7 into r बराबर 440 तो 44 दहमा आर बराबर सत्तर बोलो मेरे भाई आर बराबर जब सत्तर हो गया तो उसके चार और बने ट्रेक की चोड़ाई ये आपको दे दिया है तो सत्तर प्लस चोड़ा आप ले लेंगे सत्तर वाई बृत अगर ले लेते हैं वाई बृत की तरिज्जिया या वाई बृत का ब्यास वाई बृत का ब्यास मेरे भाई वाई बृत का ब्यास आपका हो गया सत्तर प्लस कितना दिया है चोड़ा गुड़े दो यह आपका हो गया चार चौरासी गुड़े दो तो चार दुनी आट आट दुनी सोला 168 मेरे भाई यहां से भी आपका आ जाएगा 168 तो यहां से भी हम लोग 168 ले सकते हैं तो यह question number 7 का भी हमारा solution हो गया तो मेरे भाई इस question को आपने यहां तक भी साल्व कर लिया तो अब हम लोग आगे continue करते हैं आगे चलते हैं आगे continue करेंगे तो मेरे भाई आईए अगले question की ओर चलते हैं अगला question हम लोग ले लेते हैं तो देखिए question number 8 देखिए question number 8 आपको निकालना है मेरे भाई चलिए करिए इसको साल्व सभी लोग देखिए इस question को इस question को आप इसको साल्व करिए और देखिए इस question को कैसे आप निप्टाएंगे मेरे भाई आईए इस question को हम लोग साल्व करते हैं चलिए शुरू करिए हो सकता है तो ठीक है नहीं हो सकता है तो भी मैं इस कुश्चन को आपको साल्व कराऊंगा मेरे भाई अभी तक जैसे आपने लिया था सारे कुश्चन को आपने साल्व किया था उसकी बात थी तो आईए इस कुश्चन को भी हम लोग साल्व करते हैं मेरे भाई आईए शुरू किया जाए इस question के solution को इस question के solution को मेरे भाई आईए dear student आईए इस question को हम लोग साल्व करते हैं तो कैसे करेंगे मानक रूप नहीं है मेरे भाई इसको बोलते हैं हम लोग मानक मानक के रूप में है मानक के रूप में है तो मेरे भाई इस question को आप देखें और इस question को आप simply simple तरीके से आप इस question को solve करेंगे तो देखिए इसका जवाब कितने लोग देंगे अगर दे सकते हैं तो भी ठीक है नहीं दे सकते हैं तो भी ठीक है तो देखिए मेरे भाई आपको दिया है under root 1 to 1 into 10 की power 6 यह आपका है 1 to 1 into 10 की power 6 मैं ले लेता हूँ भाई हम लोग यहां पे ले लेते हैं तो देखिए 1 to 1 का मतलब क्या होगा 1.1 into 10 की power 3 1.1 into 10 की power 3 यही option number C मेरे भाई इसका मानक रूप है 1.1 आपने ले लिया मेरे भाई तो देखिए एकदम simple मैंने बता दिया 1.1 into 10 की power 3 यही आपका answer है यही आपका answer है मेरे भाई इस question को आप solve करिए देखिए इस question को आप simply solve कर लिजिए देखिए इसको अ कि अ चलो मेरे भाई आओ यह कुश्यन नंबर आठ तक हम लोगों ने बहुत ही अच्छे ढंग से कर लिया बहुत ही अच्छे ढंग से लोगों निप्टा लिया आईए मेरे भाई अगले question क्यों चलते हैं अगला question हम लोग लेते हैं आपके सामने आपके स समच अगला question आने वाला है उस अगले question को हम लोग निप्टाते हैं मेरे मित्र इस अगले question को देखते हैं तो अगले question क्यों बढ़ते हैं तो अगला question आपके पास screen पर आ रहा है बहुत अच्छा बहुत प्यारा बहुत सांदार देखिए बहुत अच्छा question है बहुत प्यार और बहुत सांदार ये कुश्चन है मेरे भाई यानि बहुत अच्छा बहुत सांदार और बहुत प्यारा ये हम लोगों का कुश्चन है मेरे भाई इस कुश्चन को आप उतने ही सांदार तरीके से करेंगे जितना सांदार ये कुश्चन देखने में लग रहा है मेरे भाई तो आईए इस question को हम लोग solve करते हैं तो पहले देखो आपको दे दिया है मेरे भाई क्या दिया है under root a तो देखो इस question को करने से पहले इस question को करने से पहले आप एक concept जान लो यह आपका होता है क्या होता है a plus b का whole square a minus b का whole square plus 4ab देखे a plus b का whole square plus a minus b का whole square यह हम लोगों का होता है मेरे भाई तो अब देखे इसको अगर आप लोगे इसके according यह आपका formula होता है तो देखे मेरे भाई a plus b का whole square is equal to a minus b का whole square plus 4ab तो आप इसको समझो मेरे भाई यह formula आपका बनेगा क्या under root a plus under root b का whole square तो इधर आपका हो जाएगा under root a minus इसी formula पिसको set कर देते हैं तो देखे यह आपका हो गया under root a plus under root b का whole square बराबर under root a minus under root b का whole square plus 4ab तो 4ab ना होके क्या होगा 4 under root a b यह आपका हो गया 4 under root a b यह समझे तो देखो मेरे भाई जब यहां तक आपका हो गया इस question को हम लोग यहां तक solve कर लिए तो अब इसको आप अगर ले लेते हो तो यहां से put करो तो यह मेरे भाई 17 का whole square और इधर क्या होगा 17 का whole square और इधर हो गया 1 का whole square plus 4 under root a b तो यह 289 is equal to 1 plus 4 under root a b तो 288 is equal to 4 under root a b मेरे भाई 4 से काट दोगे 4 सा 38 चार दुनिया under root a b under root a b मेरे भाई क्या हैगा 72 option number b तो देखे मेरे भाई इससे भी आपका answer आ गया 72 option number option number का है मेरे भाई option number आपको दिख रहा है option number आपके पास C मिल लहा है मेरे भाई option number C मिल लहा है तो देखिए अब इसी question को हम लोग क्या करते हैं इसी question को हम लोग ऐजे दूसरा method या tricky method उसको कर लेते हैं उसके carding हम लोग ले लेते हैं तो ये question आपने solve किया basic concept से C मिल गया तो अब देखिए यह आपका हो गया यह आपने दिया अब जब यह आपका हो गया मेरे भाई तो अब इसी question को आप और simply करेंगे और simple तरीके से करेंगे तो देखिए अब देखिए इसको अगर आप ले लेंगे तो यहाँ पे अगली condition अग अब इसको trick हम लोग ले लेते हैं trick क्या है समझो A under root A is equal to इन दोनों को जोड़ लो मेरे भाई 17, 18 18 बटे 2 बराबर 9 A बराबर आपका under root A बराबर 9 हो गया इसी तरीके से मेरे भाई under root B बराबर 17 A को घटा दोगे 16 16 बटे 2 बराबर 8 अब मेरे भाई इन दोनों को multiply करना है तो under root A into B बराबर 9 8 72 तो आपसन नमबर C इससे भी आप कर सकते हो मेरे भाई तो देखे मैंने आपको basic भी बताया और tricky भी बताया दोनों से आप इस question को निप्टा दोगे मेरे भाई चलिए अब इसी कड़ी में आपके पास history वाले सर आ चुके हैं और आप history वाले सर आपसे मुखातिब होंगे और आपको history से बहुत अच्छे च्छे question बहुत अच्छे ची थार्ट सारी चीजें आपको देंगे इस समय देखे दोबार का वक्त है तो आई ये शुरुआत करते हैं क्लास की हमेशा की तरह एक बार फिर से इतिहासी क्लास है सर ने भी आपको बहुत ही बहुत ही बहुत इन तरीके से जो है मायात्मेटिक्स के सवाल को बहुत है कई सारे ट्रिक आपको दिये और सर को ट्रिकी मेहत के लिए जाने जाते हैं इस पसली तो आईए क्लास के शिरुआत करते हैं वह देखे इतिहास की एक विकल्फ मैं E भी डालता हूं क्योंकि यहां पर E होना जरूरी है यहां ऐंग से अधिक यह oupर दिू ant अब थेगा अब देखे आपके साबने हो स्वींभा जो विकल्प दिया है खिए सोधति नहीं दंबा पुत्र में साथ करणी गौत दिन्म क üzलंभ पूत्र वहां अब बगधर रखेगा इसका विकल्प हो जाएगा गोतमी दी आपका विल्कुल राइट होगा क्यों कि अगर देखें आप यहां पर तो वास्तों में पहली बार आनंद के कहने पर किसे कहने पर भई पहली बार आनंद के कहने पर आनंद आप जानते हैं कि महात्मा बुद्ध के सबसे परम पहले बात उध्यान रखेगा। दूशी बातą पर यहाँ पर यह है कि भही कहा। यह आननंदर के कहने पर पहले बार इस्टियों के कहा सुनिष्ट किया था। त cambiissements पहले बार اس्टियों को साङ्ग में परिवेस करने का सुनिष्ट काम किया था। महत्माबुध्य और इस कडी में सबसे पहली जो सर्व्धम महिला सामिल होती है पहली महिला जो होती है । गौतम वुद्धिक की ओ रहा जिए उसको बोलते हैं यसागे थिस्टी आप की होता कि आंवरपाली तो प्रिवेस्टाली की जुगणी का आमरपाली होती है वो आमरपाली महत्पाब बुद्ध की सिस्या मनलब उसने सिस्ता स्विकार किया था उसको संग में प्रिवेस्ट मिला था एक बात थोब और आप समझेगा चो कि बात यहां पर संग की हो रही है तो कई बार आप से कोशन कि भाई संग कर संग के नीमों का मिलता है और यह वास्तों में निर्मार हुआ है वो कहां पर संग बनाने का जो निश्वय उन्होंने किया था तो सारनात किया तक कहा थे शारनात यनि की वारान्यसी में किया था ये भी आपको ध्यान रखेगा और बुल्कुल राज गूर जाएगा आगे चलें, सवाल नमबर नेक्ष है, प्रथम बुद्ध बॉद्ध संगीती का अध्याक्स कौन था, देखें, इसमें भी आपका इविकल्प होगा, क्या हो जाएगा, इनमें से, इनमें से कोई नहीं, क्या हो जाएगा, इनमें से, इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नही कोई नहीं या फिर एक विकल्प और होगा एक से अधिक या एक से अधिक इसे भी आप यहां पर ध्यान रखेगा अब जरह देखें अगर बात यहां पर इसके की जाए तो बहुत क्लियर आपको बताओं प्रथम बहुत संगीति का अध्यक्षोन था यहां पर इसका विकल्प क्या हो जाएगा इसका विकल्प हो जाएगा आपर महा कस्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च आगे अगर आप देखें आपर तो वास्तों में राजगिस आपसा सात्रुक उफने और किस ने अद्यस्ता किया तो अज्यस्ता आपका महात कस्चेफ कौन एक वैसाली में में काला सोक के समय में हुआ था और अध्यक्ष्टा कौन घ था तो आप थे सावख मीर सावक मीर अध्यक्स था और अगर तीसरे की बात करूं तो चुम्त हर्ट ढ़न filter में कहाँ पर होता सता है पाटनी पुत्र में होता है किसके समय होता है अशोक कि समय होता है कौन कौन करता देखsters लिखता आप एंचल मुगाली पुत्त तिस्व डिखमिएंगा यह बात ध्यान दखेगा और अगर हम चोथी की बात करें आपर चोथा तो चोथी में याद दखीगा यह होता है कस्मीर में कहां पर होता है कस्मीर में होता है और कस्मीर में कहां पर तो कहेंगे सर कुंडलवन में होता है कहां पर कुंडलवन में होता है किसके समय में होता है ह तो धर्म दो भागों बढ़ता है कौन आप एक आपका हीन यान एक हीन यान और दूशा आपका महायान तो यह सारी बाते हैं आपको यहां पर ध्यान रखने हैं ठीक है आगे बढ़े सवालंबर नेक्स क्या कहता है तो इसके बारे में जोड़ा ध्यान रखें करभई निमिकि दिया फिर इनमें से कोई नहीं या एक से अधिक तो कौन सा विकल्प होगा इसको आपको बताना है चलें निमिकित में से कौन उपनिस दो में से एक कैके जनपत का दार्शनिक राजा था बहुत सुंदर सवाल है देखें यहां पर क्या हो जाएगा भई यह आपका जनपत था भई क्या जनपत का राजा कौन था अश्चुपति था क्या था अश्चुपति था अब एक बात यह नखेगा कि आखिर अश्चुपति का उलेख किस उपनिसद में होता है मित्रो तो इसका उलेख जो होता है वो वास्तों में चान दोग उपनिसद में होता है कह आप कुछ बातें आपको और जाने चाहिए यह जो आपका छांदो गुपनिस्त है वास्तों में अगर देखाया है तो इसमें चार आस्ति इसमें तीन आस्रमों का पहली बार उलेक होता है किसका किसका आप पहेंगे सर्द यहां पर होता है क्या ब्रह्मचर का ब्रह्मचर यह हुआ और यहां पर जो जाएगा जावाल उपनिसद में किस्में जवाल उपनिसद में होता है यह अंधियार ध्यान रखेंगे ठीक है अब एक बात और यह वही च्छांदोग उपनिसद हभिया जिसमें किसका उलेक मिलता है कृष्ट्र के रूप में और गोर अंगिरस के सिस के रूप में इनका होता है किसका कृष्ण का तो कहने का मतलब यह सारी बात के दमाग में पर होना चाहिए फिलाल विकल कि हो जाएगा डिया आपका बिल्कुल हो जाएगा डियाक Wedi इक हैं आगे बने सवाल नामबर ऑनेक्स क्या बोल खाल यह परिवेक्षन निकित मैं से किस प्रोहित का दायति था अब यह से कोई नहीं अफिरेक सेधिक तो बहुत क्लियरली आपको बताओं कि जो अध्योवर्यू है यह वास्तों में किसका किस वेद का पुरोहित था तो भी अध्योवर्य जो है वो वास्तों में यचुरुवेद का किसका था यचुरुवेद का पुरोहित था अगर ब्रंभा की ब वो शाम वेद का जो है पुरोईत माना जाता है अब एक बाद जरह द्यान अखेगा वास्तों में यह जो आपका ब्रम्भा था ब्रम्भा ब्रम्भा जो आपका दिया है ब्रम्भा इसके बारे में आद अखेगा कि वास्तों में ब्रम्भा करता क्या है तो यह जो ब्रम्भा ह यह जो आपका ब्रह्म्ह है यह वास्तों में ना केवल अथरवेद का पुरोईथ है बल्कि इसे यग्गों का निरिक्षक भी माना गया किसको यग्गों का निरिक्षक इसे यग्गों का निरिक्षक भी कहा जाता है और आप जानते हैं कि यह जो आपका अथरवेद है इस ध्यान दखेगा चुक्कि अब यहां पर बात किसकी हो रही है बात यहां पर अथरवेद की थोड़ा सम कर लेते हैं तो या दखेगा यह वो वेद है जिसमें किसका उलेख मिलता है इसमें अंग का उलेख मिलता है और इसमें राजा परिक्षित का उलेख मिलता है किसका मिलता हुआ मिलता है किसका वसी करण बंद का उला片 कुछ का एक बात और इसाज सब्सक्रण करते और ध्यान एक हीगा कि इसमें गंणइ के गंशी की कुष्टीilt का almeteких मिलता है इसे में बाइप और इसी में कृष्टीक फसल की मंद्र बताये गए तो यह सारे बड़े important point है इसके बारे में आपको ध्यान देना है फिलाल क्या होगा इसका उत्तर हो जाएगा आपका विकल्प number यह ब्रह्म्भा इसका जवाब होगा इसका सही उत्तर हो जाएगा आगे बड़े सवाल number next क्या बोलता है भाई इसकी बारे में हम लोग देखेंगे देखें बहुत clear देखें बहुत clear बहुत समझेगा यहां पर बोल एक कोशित की ब्रामभर अदो-लिखित कि संक्टा का ब्रामभर है फिल कितना सुन्दर सा सवाल है और कितना बढ़िया सा सवाल है अब आपको बताना है कि यहां पर दिया है यज्रिक वेत्का य्रवед का यजुर्वेद का शामवेद का अथरवेद का या फिर इन में से कोई नहीं या फिर एक से अधिक तो कौन सा विकल्प आपका सही होगा ये आप मुझे बताईए चलिए भाई बताएं क्या हो जाएगा कौन सा सवाल यहां पर होगा इसके बारे में आपको बताने की आवस्ता है देखें अगर मैं आपसे कहूँ कि कोशित की ब्रामवण आथोलिखित की संगिता का ब्रामवण है सारे आपके दिए हैं और अगर मैं बहूं बोलूं तो क्या करोगे आप इसमें आप कहूंगे पारे में थूड़ी सी बात करिएगा वास्तों में RIGVET की बात आ गई तो RIGVET के बाgenे सुनित वयां कितने है ड़ा यह सबसे प्राचिनतम वेद़ हैं और एक बात और यह समझज़ेंगा कि इस रेगवेद में 10 मंडल है कितने मंडल है इसमें 1028 चुट्र है कितने सुट्थ हैं और 10580 मंद्रें कितने कांचः मंद्र कितने मंद्र अगर देखेगा इन पाढ़ नहीं कौन सी साखा मौझूद है तो कहेंगे सर साखल साखा अपने मूल रूप में वर्तमान में कहां पर है तो चुकि यह पटना की बात है ना इसलिए याद है कि यह पटना में है और पटना के खुदा बक्स लाइब्रेरी में कहाँ पर है खुदा बक्स लाइब्रेरी पटना के खुदा बक्स लाइब्रेरी है मित्रों और उसी पटना के खुदा बक्स लाइब्रेरी में यह जो है आपकी साकल साका क्या है वो संग रही थे तो इसे भी ध्यान रखेगा अब एक बात औ इसका संकलन किसने करवाया है तो इसका संकलन करवाया था महिदास ने किसने करवाया था भई महिदास ने करवाया था किसके नाम पर करवाया था अपनी मा इकरा के नाम पर कितना अपनी मा इकरा या अपनी मा एतरी के नाम पर इसको इकरा भी बोलते हैं मित्रों इसको हम एतरी भी बोलते हैं क्या बोलते हैं एतरी तो इकरा बोलिए इतरा बोलिए या फिर एतरी इसमें क्या दिया है भाई तो एत्रे ब्रह्मभर में दखेगा इसमें राज की उत्पत्ति का प्राचिन्तम क्या राज की उत्पत्ति राज और राजा क्या इसमें राजा और राज की उत्पत्ति राजा और राज की उत्पत्ति का प्राचिन्तम उनलेख है का प्राचिन्तम सिध्धान्द दिया है प्राचिन्दम सिध्धान्द है और वो कौन सा सिध्धान्द भाई तो आप कहेंगे सर वो है दैवी उत्पत्ति का सिध्धान्द क्या वो दैवी उत्पत्ति का सिध्धान्द है दैवी उत्पत्ति का सिध्धान्द तो ये आप ध्यान रखेगा कि र राजा के सपत का उलेक मिलता है और राजा के द्वारा धारान की जाने वारी तमाम सारी जो उपाधियां होती है राजा की उपाधियों का भी क्या मिलता है इसमें जिक्र हुआ है और मित्रों एक बात और की वास्तों में जो क्या बोलते हैं जो क्या बोलते हैं राज्या या राज सू यग राज सू यग का उलेग भी कहां पर मिलता है इस एत रे ब्रामपन में मिलता है तो इसे भी आप ध्यान रखेगा ठीक आगे बढ़े सवाल नमबर नेक्स क्या बोलता है कि बहुत धर्म के अंतरगत माधमिक दर्शन के प्रतिपादा कौन थे ये सुन्दर स सवाल है और आपको यहां पर एक बार बता देना है कि यहां पर बहुत धर्म के अंतरगत जो माधमिक दर्शन है उसका प्रतिपाद कौन है नागार्जुन को बोलते हैं अश्यगोश को पुभुप को धर्म कीरति को या फिर इन में से कोई नहीं या फिर एक से दिक तो कौ कौन सा सवाल यहां पर होगा सही इसके बारे में बताने की आपको जरूरत है तो चलिया यह सुरू करते हैं देखें अगर बात करें आपर बहुत धर्म के अंदरगत माधमिक दर्शन के प्रतिपाद कौन थे भई तो देखिए माधमिक दर्शन जो है मित्रों किसका है आप इसको हम सून निवाद का सिधान भी मत्रू कहते हैं अब एक बात अब दियार लखेगा कि इनकी जो किताब है ना वह माधमिक कारिका है कौन है वह वास्तों में माधमिक कारिका है मित्रों और याद रखेगा इन्होंने यह जो आपके नागारजुन साहब है ना इनको एक समय के थे इनका सासनकाल कपका है तो नागारजुन का सासनकाल जो कपके थे कुशा सासक कनिस के आसपास के है कनिस के दरवारी तो यह भी यहाँ पर ध्यान रखेगा ठीक है तो फिलाल यहाँ पर विकल्प क्या हो जाएगा विकल्प आपका नागारजुन हो जाएगा अस् किताब बुद्ध चरित है कौन है इनकी किताब का नाम बुद्ध चरित है और यह वास्तों में चौथी बौध संगीती के क्या थे उपाध्यक्स थे उप गुप्त और धर्मकीति यह तो बिल्कुल नहीं होंगे तो यहां पर क्या हो जाएगा विकल्प आपका फिलाल एह हो जाएगा नागारजु निजदा राइट आपसन आगे बढ़ें सवाल नेक्ष्ट क्या बोला है नेमकित में से कौन से धातु भारत में दुती नगरी करण के लिए उत्तादाईर है यह सवाल यार बहुत जान लेने वाला सवाल है यह जान मारने वाला सवाल है में तो नगरी करण देखके देखना दो आपर हमें दिखाए था है अंबरेक वाथैसरों में करूं पहले के बात करूं यहाँ पर नगरी करन की बा종 को यहां पर यह तो यहалा पर стать वारेमेए कि आ आपका जो सिन्न्चाटी के सभधा होती क्या होती है फारे लाइट शिन्न्चाटी कवशノ accumulate अबात चुकि एसा कहा जाता है तो नगर नियोजन क्या तरहिए इसका नगर नोन इसका नगर नियुजन इसके नगर नुजन क्या था एक बाद ध्यान लखिए पहले क्या होता है पहले आप जानते हो कि जब नगर का अभिकास हुआ तो नगर आकस्मिक नहीं है कोई नगर का अभिकास एक-एक घटना नहीं थी बलकि वो चरणवभत तरीके से आगे बढ़े हैं कैसे जैसे आगर आप कि देखें जब पेहले क्या था जब पहले स्टार्टिंग में जब अपको सभ रवारे मालूम चलता है तो पहले छोटे-Chोटे जन भवा करते थे बात में जन से क्या वनेगे जनपड़ बने अवितिय तो महा यह कंडिशन होती है महा जनपड़ वाली एक तो ये निखर नगरी नगरी करण के सुझति करण के होती है तो वास्तों में क्यों होती है यूँकि वास्तों में लोह का मतलब क्या लोहा यहाँ पर हमें उत्तरवैदिक काल में क्या? उत्तरवैदिक काल में उत्तरवैदिक काल और उत्तरवैदिक काल की बाद करें तो उत्तरवैदिक काल में एक अस्थाल है उसका नाम क्या है? अतरंजी खेडा क्या नाम है? अतरंजी खेडा ये उत्तरवधी कालीन अतरंजी खीरा से पहली बार क्या मिलता है लोहे के साक्ष मिले है इसका मतलब यह है कि जब लोहा क्या है लोहा तामा कासाइन सबसे मजबूत धातु है और जैसे लोहा पर मनुस की पकड़ हुई जैसे लोहा की खोज हुई वैसे क्या हुआ मनुस इस का प्रयोग अपने अस्त के रूप में किया क्रिशिकार के लिए किया वनों को काटने के लिए किया और बाद में फिर उससे जब चुकी वन पत्ति होती है और बाजार का जो बाजार होते हैं बाद में फिर वो दिर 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 नगर और नगर का रूप लेते हैं तो कहने का मतलब यह है कि वास्तों में यह वास्तों में यह जो आपका लो है लो है कि आने से दुती नगर करीकरण की जो है शुरुआत होती है तो इस समय राच श्रा안 श्राउसा कव्वा थीक हैं कव्वा आप देखो यहां पर क्या निया iałै कि यहांपर क्या दिया ओड्र आपकर राज यह ए राज यहांगर होता है एक नगर तो राज्री राज अपर दिखाई पर त्देढ़ होता है भाइ स्रावस्ति का स्रावस्ति आपका दिया है एंपर यहां ay यह जो आपके नगर राजगरी रसावस्ति शा में ऑ रावस्ति कई यह कुछ निगर हैं जो की बड़े महाकून तो इसके शुरुआत कभ होती है मतलब ये दूती नगर करण शुरुक के हुआ लोहे के मिलने के कारारे थीक इसे याद रखीगा आगे बढ़ें सवाल नमबर नेक्ष क्या है करवे बुद्धर्म एवं बुद्धर्म एवं संग के प्रती असोक की प्रगान आस्ता का उलेक निमनिकित में से किस अभिलेक में है यह सुन्दर से सवाल है बहुत है बहुत बहुतरीन सवाल है अब आपको बताना यह है कि बुद्धर्म एवं संग के प्रती बुद्धर्म एवं संग के प्रती असोक की प्रगान आस्ता का उलेक निमनिकित में से किस अभिलेक में है शिला लेक बारा में शिला लेक छे म है तो देखी एक बात बहुत समझेगा एक अशुक काभ लेख है क्या है एक अशुक का भी है कौन सा भी लेक भाई एक अभिलेक है आपका वह वास्तों मेंanie देखा जाए तो वह लग शिणया लेख लेख और उसको बोलते हैं भाब्रु किया हम भाब्रु का सिलालेख में वास्तों में बहुत धर्म के यहाँ क्या थर जो सार्धम तो बुद्ь शंग और धर्म का जो लेक मिलता है कहां पर मिला है वह so के भाबुर मेरा क्लग लगू चिललेक में मिलता है तो इस नहुत ही अब यहां पड़ी पर आकर हो जाएगा है यहां होजाए गए महाँ नभी को ऑप जो कि कही ऑ है कितन BO कि एशो के दे सिलाले him कि संख्या कितनी है दी दिलया साहाMI क्या यह क्या है ऊप मैं इसके संक्या 14 है और यह जो आपके दी ले है चोदा है लेकिन सोट्धर आर बीषल एक और चरही कर देखेगा एशो कि दो चेंजे लेक हैं यह पहले एक है धोली एक है धोली और एक है ज़कल कौन धहुली और जभर जोग्ण थीक है यह कहां पर drives कि यह दोनों तोनों कहां पर हैं और Yisama में हैं गां पर रहे पर है उडिसा में है भाई यह जो दोली और जोगण सिला लेख है दिट लोक्त है बार बास्तो childcare असोक के चौदा सिलालेख हैं लेकिन चौदा सिलालेख कहां पर मिले हैं पुल आठ अस्थानों पर पाए गए हैं और इन में से धोली और जौगण में क्या मिलता है इन में से सिलालेख संख्या 11 12 और 13 का अंकन नहीं है बलकि इनके अस्थान पर दो प्रिथक लेख अपनाए क्या कहा है कहा है भई सभी मनुस मेरी संतान है क्या बोला है सभी मनुस सभी मनुस मेरी संतान है सभी मनुस मेरी संतान है तो एक बात दिमाग में यह होगा कि भई असोग में चौदा सिलालेख रिखवाए है नमबर एक या असोग में चौदा सिलालेख रिखवाए है दूसरी 54 है दूसरी बाद इसमें किसी लिप किस लिपी प्रेंग हुआ है मित्रों तो इसमें चार लिपिएं nedenक्construct लिपी का प्रेंग होई किसका इसमें और इक लिपी पाकिस्तान में जो मिला है जो पाकिस्तान में मिला है भाई वो और जो अफगानिस्तान में मिला है पाकिस्तान अफगानिस्तान इन चेत्रों में जो सिलालेक है वो खरोष्थी आरामेक और यूनानी लिपी में लिखे हुए है ठीक अब एक बात और मैं बोलू कि आशोक के द कौन को न से पंगती हैं बाई कौन से आख है तो तरह देखे नमबर एक के एक हमें क्रम देदा हूं आपर यहां पर क्या दिया है तरह देखेगा यहां पर करता है साम साम का साम का गुडिया साम की गुडिया और फिर क्या दिया भई एक और लिखा है साम का गुडिया सोब क्या दिया है सोब से धोले क्या सोब से सोब से जो धोली धूली ठीक है क्या दिया है अपर एक लाइन देखे साम का गिरी गुडिया सोब से जो धूली सोब मने साबुन से साम को गुडिया गिर गई और साम से गिरी गुडिया को आपने सोब से धूलिया अब यहाँ पर लाइन है अब इसे में आठो उसके दिर सला लेख है कौन-कौ सहबाजगडि यहां कैंसे सेरा मां सेरह क्या हो जाएगा यह चाहर से विए कालसी हो गया सोब से क्या हो जाएगा इसके बाद एक बाद देखेगा जोगण और धोली यह तो इरिशा में है कहा पर है यह उडिसा में है और इसी को हम प्रिथक सिराले एक बोलते हैं जबकि सोपारा कहा पर है यह महारास्टा में है कहा पर है यह महारास्टा में मित्रों अगर मैं एर्री गुडी की बात करूं तो यह आंध्रा में है कहा पर यह आंध्र प्रदेस में है उस पर गिरिना करते हैं जो आपका पाकिस्तान और ऑफ एक पुष्टन जो और बड़ी इंपोरटेंट वेंपर उसके बारे में जरहा नकेन यह पाकिस्तान जो सावाज गड़ी और मानसेरा यह केबल और केबल खरोष्टी लिपी में लिखे गए ऑफ ही यह आपके खरोष्थी लिपी में लिखे गए हैं इसे भी आप ध्यान दखेगा और एक बहुत सुन्दर से सवाल मैं आपको और बताओं क्या चुकि एसो के अभिलेक की बात हो रही है तो ध्यान दखेगा एक अभिलेक है सरेकुना अभिलेक ये कहां पर है भाई सरेकुने अभिलेक पर है कौन-कौन एक तो यहां पर आरामेग है कौन इसमें आरामेग लिपी का प्रयोग गवा है और यहां पर यूनानी भासाम का प्रयोग गवा है तो यहां पर ये सरेकुना जो है ये दो लिपियों का एक साथ प्रयोग गवा है इसे हम दुभासिक लिपी बोलते हैं वास्तों में जो अशोक के अभिलेक हैं अशोक के अभिलेक को सबसे पहले किसने खोजा था खोजा किसने आप एंगे सर टी पैंथलर ने खोजा है किसने खोजा है टी पैंथलर ने खोजा है किसने खोजा भई टी पैंथलर ने खोजा है और कौन से अभिलेक को खोजा था तो पहा था कौन जेम्स प्रिंसेप ने क्या पहा था जेम्स प्रिंसेप ने पहा था मित्रों बट किस अभिलेग को पहा था पहेंगे सर दिल्ली टोपरा को किसको दिल्ली टोपरा को पहा था किसको पहा था दिल्ली टोपरा अभिलेग को पहा था लेकिन यार रखेगा जेम्स प साक्तिस से लगा दिया था इस लिए पहला वावित विद्वान जिसने सुद्ध पहा जिसने देवा नाम पी का सम्मन्द क्या किया असोग से लगाया वो कौन था वो था तैर्नर क्यों था तो यह सारे बात भी आप यहां पर मित्रों याद रखेंगे ठीक है तो ज्यादा बे मिलता है मगनू मगनू में मिलता है मगनू क्या मगनू में ऐसोग का नाम मिलता है मगनू और मगनू क्या है तो एम ऐसे मास्की में से मास्की हो जाएगा जी से गुर्जरा हो जाएगा ने एन से नतूर हो जाएगा ने तूर और उसकी बार यहां पर उससे क्या हो जाएगा उलन गोलन क्या हो जाएगा उलन गोलन यह सारे पॉइंट यार याद रखना बहुत ही important है आपके लिए ठीक कर दोन सब्सक्रा करने प्राचेंति में मैं जल लहर का प्रमार कहां से मिला है उलने इस सवाल है यह क्या हो सब्सक्राइव को सब्सक्राइब कर में लिए देखें बहुत साफसी बत प्रैक्ट ठीक है चले अगर मैं बात करें आपर तो यह प्राचिंतम जहल नहर का जो निर्माड हुआ था मित्रों वह वास्तों में कहा पर हुआ था हांती गुंफा बले क्या यह सारी हांती करें यह आपका जूना गड़ भी आपका बिल्कुल सही होगा क्यों कि प्राचिंतम जहल नहर मिला और यह जो जहल नहर की निर्माड नीरर का निर्माड ठीक है यह अभी लिए तो रुद्रalon के जुना का पर लेक से जैनेहर के निर्मार की बात थे मित्रों व्यू नेखिँ गार यह चो आका गुर्स यह अपर गुर्स जियंग सκι्ट्र है घृर्णिर ज्कशतर वो सकते हैं किया नहींगी तो फी और किसमें में प्रों किसने किया था उसका जो जो है गवरनर्प था क्वों तपन कोन था पुष्च गुप्ड वैस था उस तो गवरनर उस ने किया था भीक है इसके बाद फिर देखो फिर यहाँ पर आता है किया अशौक कर नाम आता है मैं जहां किसने कि श save सब 15 ए किस ने तरक दूर्वात नहें नें जो है तुसक्त ने तुसास्ब थे वट सबसकर नम किसे का तब मिलाता है और उसकनदगुप्त किसमें कह न कि था परदत ने खिया थना किस ने किया था और फिर नाम आता एंगत किसका यहाँ पर एक नाम अता है का रुद्र दामन का रता है और असकन्डूप का रदत हो गया और वास्तों में रुद्र दामन की समय सुविशाख हो गया इन चारों ने वहां पर जील का निर्मार कर रहा है नहरे निल्माई नहरे निकलवाई और साथ-साथ वहां पर क्या किया उसकी मरम्मक भी करवाई थी तो फिलाल विकल्प यहां पर क्या होगा बी आपका बिल्कुल राइट आगे सवाल लेक्ष्ट पर क्या घुप्त कालीन दसावतार मंदिर कहां पर इस्सित है यी सुन्दर हैं दसावतार मंदिर कहां पर आप एक लेसर णंजर ev guide को रहाए चुकि दसावतार की बात है और दसावतार माने किसके गया है विष्णू के तो भाई आप ये बता है कि वास्तों में ये जो गुप्त समराठ है गुप्त काल है ये वास्तों में क्या है भागवत धर्म के मानने वाले हैं ये वरिष्णों धर्म को मानने वाले हैं भाई भाग का ब्रोक करने करने वाला ग्रंथ है यह सवाल सवाल कि अनान सुना होगा चस्वाल किस प्रदेश के इतिहास का वर्रन करने वाला ग्रंथ है कस्मीर का शिंद का पंजाब का गुजराद का या फिर इन में से कोई नहीं आफिर एक सेधिक तो क्या हो जाएगा इसका बताना अब यहां पर बताना है चलिए अगर हम चचनामा की बात करें तो में तो ध्याना कि चसनामा चस्नामा की बात करें तो पहरी बात तो यहां पर यह है थ़्ोड़ा सा टाइम मैं देखू कितना है हाँ सही है चस्नामा की अगर बात करूँ नमबर एक देखी हिए चस्नामा जो है यह वास्तों में सिंद भिजय करता है है विकल्प आपका बी बिल्कुल सही होगा चसनामा का लेखा कौन था इसके बारे में बिल्कुल कुछ नहीं पता है अज्यात है चसनामा लेकिन ये सिंद पर अरबो के आक्रमण का सिंद पर अरबो के आक्रमण का आरवो के आक्रमन का जानकारी देता है और आप जानते हैं कि जो सिंद पर आक्रमन हुआ है वो लगबक 712 इस्यु में कितना साथ सो ग्यारा बारा इस्यु में हुआ था साथ सो बारा इस्यु में अरवो का आक्रमन हुआ था और किस ने आक्रमन किया था आप एंगे सर उस किया था मुहमत बिन कासिम कौन मुहमत कासिम ने मुहमत कासिम मुहमत बिन कासिम जो था मुहमत कासिम या मुहमत बिन कासिम उसन सिंद पर ब्राहभरवन्स के साथ राजा कौ था दाहिर दाहिर का अधिकार था ओर जधानी 되지 कि अधिक भी यह वाद भाल टी इस ने क्या इसने पूरे के पूरे शिंद पराकमर किया था शिंद को लूटा था विजय किया था और याद रखेगा इसने मुहम्मत बिन कासिम ने पहली बार क्या किया था शिंद पर ही जजिया कर लगाया था जजिया कर लगाया तो एक बात दिमाग में तो यह रखेगा कि अगर कभी क फिरोज साह तुगलक ने इस पसली ब्रामणों पर जजिया कर लगाए था इसको भी ध्यान अखेगा तो विकल्प यहां पर क्या होगा सिंध नावा सिंध हो दाएगा आगे बढ़े सवाल नेक्स्ट क्या बोला है अबर कहरा है कि दिवाने मुस्तक राज किया स्थापना किस ब्यक्ति है कौन सा सासक है जिसने दिवान ए मुक्तक राज की अस्थापना किया था अब बहुत क्लियर मैं आपको बताओं कि यहां पर अलावदिन खिलजी भी है बलवन भी है फिरोशा तुगलक है मुहमद बिन तुगलक है इन में से कोई नहीं है एक सहधिक तो अगर मै प्रिकार का राजत सुभिवाग था क्या था एक प्रिकार राजत सुभिवाग था और जानते हैं कि अलावदिन खिलजी ने क्या किया था उसने भूमी की 25 कराई थी भूमी की माप कराई थी और भूमी की 25 कराने के बाद क्या किया था उसने भू करके रूप में राजत सु की रूप में क्या किया था भूराजस की रूप में उपस का 1 dudal 2 किसका भया उपस का एक बटे दो लिए था मतलब 50% कर उसने लिया था 50% अलोट रुष भारे में कुछ और जहा नखेगा किyan इसने इक्ता ब्योस्ता को खतम किया था इसने इक्ता को क्या किया था इक्ता को सरकारी भूमी घुशित कर दिया था क्या इसने इक्ता को सरकारी भूमी घुशित किया था सभी सेनिकों से इक्ता ले लिया था और क्या किया था सेनिकों को नगत बेतन सुरू करना सुरू किया एक कोशन ओर देखे आलाव दिन खिल जी के बारें बात है तो सबसे बली बात यहां पर यह है भई हुशन ना के वने यह काम किया बलकी कुछ और काम किया जैसे इसने आरि जिय है मुणालिक क्या वह साथ pan अ और दूसरी बात यह है कि इसने एक काम और किया था बाजार बेवस्था इसने बाजार बेवस्था लागू कराई थी और इस बाजार बेवस्था को क्या नाम दिया गया था कहेंगे सर दिवाने रियासत क्या इसको दिवाने रियासत कहा जाता दिवाने रियासत यह बाजार छिसको शिकंदर तुर Pilip hip-ww और इसे क्या पोलते हैं इसको सलतनता का सुमध्रुप्ट गहते हैं flok का समुध्र पक्त कहते है ये बात रहरी बात आप याद रखेगा और एक बात और कि表ी थीन जीटी के समय Sबसे अधिक मंगोल आक्रमन होते हैं क्या सरवाधिक मंगोल आक्रमन सरवाधिक मंगोल आक्रमन मंगोल आक्रमन कहां पर होते हैं इसी किसमें होते हैं कुल कितने होते हैं छे होते हैं तो यह सारे विवाग के स्थापना कराई थी जैसे इसने क्या क्या करा थे भई तो आप कहेंगे सर इसने दिवाने बंदगान कौन दिवाने बंदगान के स्थापना कराई थी इसने और इसने क्या कराई थी दैक दारुल सफा इसने दारुल सफा की अस्थापना कराई थी मुहम्मद बिन तुपलक की बात करेंगे भई तो इसने दिवा ने अमीर को ही की अस्थापना कराई थी और इसके साथ साथ इसने जो है इसने हिंदू जो है तेवहारों पर भाग लेना भी शुरू किया था और इसक कॉन संस्क्रत का उच्छा गयाता था। बढ़िया सवाल तेरा अल्बरुनी हसन निजामी मिनाज उस्राज जियाओदिन ब्रणी या फिर in में से एक से अधिक क्या हो जाएगा फटाफड़ बत़ कि चलिए। कौन संस्क्रित का अच्छा ज्याता था चार विकल्प है अलबरुनी हसन निजामी मिनाज उसिराज जियाओ दिन बढ़नी एक से अधिक या फिर कोई नहीं बताएं फटाबट क्या हो जाएगा देखे एक बाद समझेगा जब हम संस्क्रित की गाता की बात करते हैं मित्रूंग तो यहां पर विकल्प हो जाए क्या अलबरुनी इस दर आइट आपसंद विकल्प आपका ए है अब प्रस्ट यहां पर यह है कि अलबरुनी था कौन और कैसे सो संस्क्रित दग्यान मिला तो अजहें इसका सथ बाद पर है हैं ऐतंने योई अचिए बिज़से भारत पर 17 आक्रमन की पर किये थे आक्रमन किये सर्च एक हजार ईप चया है 1417 के wiped इसमें कितनी बार आक्रमण किया था इसका नाम किया था किताबुल हिंद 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 किताबुल में मकाला भी कहते हैं मीने मकाला कहते हैं ऐसा कहा जाता है कि यह चो आपका महमूद गश्रेवी यह चो आपका अलबरूनी था अलबरूनी ने क्या था अलबरूनी ने हिंदू साहित मतलब हिंदी साहित इसने गीता का अध्यान किया था इसने गीता का अध्यान किया था इसने जो है पुरानों का अध्यान किया था तो पुरानों और गीता और पुरान का अध्यान किया था कौन इसने गीता का भी अध्यान किया था और इसने पुरानों का भी अ किया था तो आप जानते गीता और कुरार किसमें संस्क्रित भासा में है तो संस्क्रित का एक प्रकान जो विद्ध्यान था अच्छा विद्ध्वान था यह कौन था आपका अलबरुनी था यह भी ध्यान रखेगा जियाओ दिन बरनी इसी किताब का नाम क्या है भी आप स्याओं चाही और मित्रों एक बात ध्यान दखेगा इस तारीक है फिरोजाई में उसने फिरोज शाट उगलक को दिली का शबसे नीगा सबसे वे सुद्दान किसको माना है फिरोज उगलक को कौन माना इकि शोखों OLU स्याई में हजा दिन बरनी कहता है मिना जो शिरा जो है हसन निजामी के बारे मेरे ज़ञेद हको यहां जितने भी हसन निजामी हो गे यह सारे के सारे जृत्रय को कवी है और लेका कई इसको भी आ याद या KP लो यहांद आखें गा विकलब कि आपका उत्तर क्या हो जाए किताब है भ Creed L permett Dacia ढाट किताब अएक निजान के किताब डिमाग है थिखाए शेलर से पर फतुहात एसा ऑड़िकताश परत दिया है यह जो किताब एक प्रम्रापे सलातीनि में उसने या दर्खेंगे हैं और ठीक है किस किताब है यह निजानी किताब है, किस की किताब है, निजामी किताब है, और में 3, एक किताब और है कौन? फतुहात एए, सिरोज नही आठका है, जिसको सा सुंप नहीं कहा है, तो यह सारे पॉइंट आप द्याएं ने आगे बढ़ें सवाल number next क्या बोला है 1857 के विद्रूओं के बाद अंग्रेजों ने क्या किया सेना में मराथों की न्यूक्ति बंद कर दी राज्यों का विजय करना छोड़ दिया सामाजिक सुधार बंद कर दिये प्रसासनिक परिवर्ता नहीं किया या फिर इनमें से कोई काम नहीं किया या फिर एक स्यादी किया कौन काम किया बताईए तो एक बात जड़ा देखे बात यहां पर 1857 की बात है तो 1857 की क्रांती जब होती है 1857 की क्रांती पहले बात तो यह है कि ये इसे लोगों ने बोला कि भाई क्रांति जो है वो अस्फल होती है और अस्फलतां के बहुत सारे लिजन गिना दियेतें बहुत सारे कारण गिनाये थे के लेकिन ध्यान रख़ीगा इसके बाद जो सब्से बढ़ा काम होता है वो यह होता है कि 1857 के बाद 1858 में क्या 1858 में 1858 में महाराणी विक्टोरिया क्या भी या महाराणी विक्टोरिया महाराणी विक्टोरिया विक्टोरिया का घोष्णा पत्र का घोष्णा पत्र जो है घोष्णा पत्र आता है और किसने पहा था इसको आप एंगे सर ये वास्तों में मिंटो पार्त में पहा था मिंटो पारत में पढ़ा था किसने पढ़ा था तो कहेंगे सर ये जो पढ़ा था विक्टोरिया का घुष्णा पद्र ये पढ़ा था लाड केनिंग ने किसने पढ़ा लाड केनिंग ने तो लाड केनिंग ने क्या क्या जब महानानी विक्टूरिया का घोष्णापत जारी होता है ठारच सो ठावन में और इसे भारती इसे भारत का मैगना कार्टा बोलते हैं क्यों बोलते हैं भारत का इस घोष्णापत्र को भारत का मैगना कार्टा बोलते हैं क्यों बोलते हैं व खेतरों में, आंत्रिक मामले में हम हस्तक चेप नहीं करेंगे, नम्बर दो, क्या बोला है ? आपर एक बांत्रिक मामले में, दोस्ती बात ज़रा ध्यान रखना और क्या कहा गया कहा गया है अबर कि हम युद्धिनीती नहीं पनाएंगे हमारा जो समराजवादी नीती हमारी खतम हो गई अब यहनी हम समराजवादी नीती साथ छोड़ देंगे समराजवादी नीती का त्याग कर दिया त्याक कर दिया, मतलब अब हम किसी के उपर चाक्रमार नहीं करेंगे, किसी राज को बिटिस राज में आप हम नहीं मिलाएंगे, दूस्ती बात यहां पर क्या हुआ, भारत में British East India Company का सासन समाप्थ हो गया, इस्ट इंडिया का शासन क्या हुआ British East India Company का । फिर कह रहा है आपर की इसके बाद क्या होता है जब ब्रिटिस इंडिया कंपरी का सासन समाप्वत होता है तो कहता है कि अब क्या हुआ अब भारत को कहां से जो है गवर्न क्या जाएगा सीधे बिटिस क्राउन से संसत है तो आप कहना है कि भारत के उपर भारत सीधे ब्रिटिस क्राउन या ब्रिटिस संसद से क्या होगा गवर्न होगा और इसी गवर्नेंस के लिए क्या कहा गया मित्रों इसी गवर्नेंस के लिए भारास सच्व क्या इसी को भारास सच्व का पद क्रियेड किया गया पद स्रिजित किया गया रिजित किया गया तो भाई बहुत अच्छी बाते हुई अब अगर आप देखो यहां पर तो यहां पर क्या दिया है सीना में मराठों के नियुक्ति बंद कर दी यह तो थी नहीं भाई राज्यों का विजय करना छोट दिया जी हां भी आपका बिल्कुल राइट हो जाएगा कि बोला भाई अब हम विजय बिल्कुल नहीं करेंगे किसी भी राज पर अधिकार नहीं करेंगे किसी राज के आंध्रिक मामनों में कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे तो फिलाल बी क्या होगा राइट होगा आगे बढ़ें सवाल नंबर नेक्स्ट करना है 1857 के केंड और उसके नेताओं परविचार करना है और सूची को सुमेलित करना है नाना साब नवाप हमीद अलिखा मौलवी एहमद उल्ला मनी रामदत क्या हो जाएगा तुझरा देखें पहरी बात यहां पर यह है कि भई यह जो आपका नाना साब हैं इनका समंध कहां से था कानपुर से और जानते हैं कि नाना साब इनको बोलते ह atenção का मूल नाम था नम था धोधू पंद्ध चया नाम था धोधूब्ध है और यह वास्तों में पेशवा थे cya ये पेश्वा थे और इनको मैं अपने पेंशन के लिए लगना था नवाब मौलवी एहमद उल्ला कहां पर थे आवद में थे इंजे के खिलाप सरकारने क्या था 50-000 का इनाम घोसित किया था चाहाँ का नियाम इनाम अठारसु सौ सौन्वान में घोसित किया था इसके बाद यहां पर जो मनी दीवान थे वो असम के रहने वाले थे और यह जो नौब तो अगर बोलू आपसे वही क pessाने वाले है और मैं चाहता हूंग हूंगी उनकी आने से पहले यहुआ मौने ऊर्दें सत्य सुदक समाज की संसापक कौन थे देखो भया सत्तिव सुदक समाज की स्था जोतिवा भूले साब का है और जोतिवा भूले की किताब का चानानाम जरूर याधर नहीं की किताब किया गुलाम गिरी भूले के किताब है तो यहां पर बिकलप आपका क्या हो जाएगा। इसके आगे चलें सवालंबर नेक्स्ट क्या है किस अजनियम में यहां प्रावधान किया गया कि बंगाल का गवर्णर जनरल ही संपूर्ण भारत का गवर्णर जनरल होगा यहां पर दिया है रेगुलेटिंग एक 1773 चार्टर डेक्ट 1813, 1823 या फिर 1813 तो मित्रों या देखे इस विहाब पर लाड विलियम बेंटिंग को लाड विलियम बेंटिंग को वास्तों में भारत का पहला गवर्णर जनरल बनाया गया था यह भी आप ध्यान रखना एक बात और ध्यान रखो चुकि बात रेगुलेटिंग एक 1773 की हो रही है तो भाई इसके द्वारा क्या कोट के सफना होई थी कलकत्ता में सुप्रीम कोट की अस्थापना होई थी भाई और इस सुप्रीम कोट का जो म्क्न आधिस है फो कौन था esat इंपे पूचा जाता है यारफ ना पौन था या ऑपे इलिसा-इंपे को माना गया इलिजा-इंपे उसके मुख ने अधीस थे अगर में बाद Charter Act 1813 की करूं तो इसको दोराब पहली आ रखना पहली बात तो बहर British East India Company मनलब East India इस इंडिया कमपनी इस इंडिया कमपनी का क्या हो गया था का ब्यापारीक एक अधिकार समाप्थ हो गया था एक आधिकार क्या हुआ एक आधिकार समाप्त हो गया था भाई ठीक है समाप्त हो गया किस पर बचा था केवल चाए और चीन पर चाए और चीन को छोड़ कर चाए और चीन के साथ ब्यापार को छोड़ कर बागी सभी दूर हो गया था और इसी के दौरा ये जो 1813 का चार्टर इसके बारे में आदके इसके द्वरा पूर्ण रूपेन पूर्ण रूपेन ब्यापारिक एक अधिकार क्या हुआ समाप्थुआ था ठीक है तो यह सारे बात आप यहां ध्यानक हैंगे फिलाल इसका उत्तर क्या होगा सी हो जाएगा आगे बढ़ें सवाल निक्स्ट क्या बोला है धर्साना नामक धरने का निमिखित में से किस युनाइटर प्रेस के सम्मादाता ने ब्रिहद विवरा प्रदान किया देखे इसका उत्तर में आपको डारेक्ली बदाता हूं इसका अत्तर क्या हो जाएगा बेब म आपको टानि यह नहींोर जी में जो किया था क्या सवujemy अवज्या आं्धुलन सबीने अवज्या आंधुलन कि शुरॅज कि अल्यारन और dość च्रुला कि सुद्वात किया ऑon सवाल नमбर 90 क्या भूलना है अनहाप् guarantee पुस्त ख्लेख कौन है इसका डारेक्टली विकलबं देखो लाला लाज पत्राय विकलब्व आपका बिल को й है लाला लाज पत्राय और लाला लाज पत्राय है जिन्नोंने क्या ता जिन्होंने कहा था जिन्हों कुन्न का था कि मेरे लाठी पर मेरे सरीर पर क्या मेरे सरीर पर पड़ी पड़ी लाठी की 1 एक चोट लाठी की है एक एक चोट British राज की कील बनेगी ठीक है ताबूत की कील की चोट British यंग इंडिया यंग इंडिया इनकी किताब है याद रखे का भीया महात्मा गांधी की पत्रिका का नाम भी क्या है यंग इंडिया यंग इंडिया महात्मा गांधी की पत्रिका का भी नाम है और यह लेकिन यहां पर क्या होगा विकल्प आपका ए बिल्कु लाइट हो जाए और मित्रों याद रखेगा यही आंदूलन आगे चल करके क्या बना आगे चल करके ग्राम दान में बदल गया था ग्राम दान आंदूलन में बदला था और ग्राम दान आंदूलन के शुरुआ जो है वो कहां पर होती है उडिसा से होती है उडिसा से होती है तो इन सारे प्रस में हमारे बंदर महापुरुस और मैं क्या बतूं कि यह इस इसको विसेसक हैं इनको सरवग्र बोलते हैं कि कई कई सारे विष्यों के महारति ही हमारे मारनी गुर्धेवार हैं और वो आपको लेकर चलेंगे बाकी क्या बताएं चीरा देखेंगा उनके बारे में खुछ जानेगा धुरंधर राइटिंग तो ऐसी होती है यार कि एकदम से छप जाती है ठीक है तो आईए सुराद करते हैं थैंक्यू शर्लीजे प्लीज नमस्कार मित्रो मैं इंजिनियर सुनील कुमार एके एजूकेशन की यूटूब चैनल पर आप सभी लोगों का स्वागत और विनंदन करते हैं एक बार पुर्णा मैं आपके सामने जियोग्राफी लेकर उपस्तित हुआ और जितने भी प्रश्ण कराय जा रहे है जियोग्राफी से पूरा काशिप्चुल और वहाँ से प्रश्ण आपके एक्जाम में बाहर नहीं जाएगा वहाँ चलिए बेटा शुरू करते हैं पहले क्यूशन पहला क्यूशन है बहुत प्यारा क्यूशन है पहला क्यूशन आपके सामने है और बहुत प्यारा क्यूशन है बेटा तो ग्लोब पर एक डिगरी के अंतराल पर खीची गई अच्छांस रेखाएं कितनी हैं कितनी अच्छांस रेखाएं खीची गई हैं एक सो असी, एक सो अठतर, एक सो उन्यासी उप्रियुत मेंशे कोई नहीं आप लोग उत्तर दीजिए ये बहुत प्यारा क्यूशन है चलिए अगर मैं बात करूँ बेटा यहां से अगर मैं आपसे बात करूँ तो अच्छांस रेखाओं की बात किया जा रहा है तो यह आपके जीरो डिगरी अच्छांस रेखा यह जीरो डिगरी अच्छांस रेखा जो है जीरो डिगरी इससे बोलते हैं बिशुवत रेखा इससे क्या बोलते हैं बिशुवत रेखा बिशुवत रेखा जीरो डिग्री अच्छांस रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं बिशुवत रेखा या इसे बोलते हैं भूमद रेखा इसे बिशुवत रेखा या आपको भूमद रेखा अब बात क्या जाए जिरूर, ये है 90 डिग्री नार्थ, ये 90 डिग्री नार्थ है और ये है 90 डिग्री साउथ, 90 डिग्री नार्थ और 90 डिग्री साउथ, अब इसे हम उत्री धुरू कहते हैं, क्या बोलते हैं इसे उत्री धुरू कहते हैं, जी हां मेरे भाई, इसे हम उत्र दच्छड़ी धुरू करते हैं दच्छड़ी धुरू अब बात करें ऐसे जो है उत्तरी धुरू में एक डिगरी, दो डिगरी, तीन डिगरी, चार डिगरी, पांच, छे, साथ, आठ, नव करके कितना खीच लेंगे बेटा, 90 डिगरी तो एक से लेकर 90 डिगरी इधर हो गया, प्लस इधर बात करेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नव, दस, करके 90 इधर तो 90 इधर डिगरी हो गया, 90 अच्छांस रेखा है प्लस अगर मैं बात करूं, जो 0 डिगरी दिये अच्छांस रेखा है ये भी तो ये खो गया, तो ये खो गया, जी रो डिगरी तो टोटल अगर मैं बात क्या जाए तो ऐसे देखेंगे ये 90 इधर हो गया, नार्थ में, 90 साउथ में, एक इधर हो गया तो टोटल अगर मैं बात करूं बेटा, कितना हो गया तो आप बताएंगे 181 हो गया लेकिन यहाँ पर क्या पुछा जा रहा वेटा अच्छांस रेखाएं क्या पुछा जा रहा है मेरे भाई अच्छांस रेखाएं पुछा जा रहा है जी हाँ तो अच्छांस रेखाएं अगर हम आपसे पूछेंगी क्या पूछा जा रहा है अच्छांस रेखाएं पूछा जा रहा है और यहाँ पर 90 डिग्री नार्थ और 90 डिग्री साउथ तो 90 डिग्री नार्थ और 90 डिग्री साउथ जो है 90 डिग्री नार्थ और 90 डिग्री साउथ यह एक रेखा ना होकर यह एक रेखा ना होकर बाकी क्या है वेटा एक बिंदु है ना होकर एक बिंदु है और हमें क्या निकालने है रेखा लाइन निकालना और यह क्या है पॉइंट है एक बिंदू है तो अगर मैं बात करो टोटल कितना है बेटा 181 है तो 181 में 90 डिगरी नाथ और 90 डिगरी साउथ क्या है पॉइंट है तो दो क्या करेंगे बेटा घटा देंगे तो कितना आजाएंगे 179 अच्छांस रेखा 179 अच्छांस ठीक है 179 अच्छांस रेखा तो यहाँ पर राइट उत्तर आपका क्या हो जागा मेरे भाई 189 तो राइट उत्तर आपका क्या हो गए बेटा C हो गए देखो कितना प्यारा क्यूस्ट्टन है पूरा कंसेप्चूल क्यूस्ट्टन है तो देख लिए गए आगे बात करते हैं अगला किश्टन जो है 90 डिगरी पूरवी देशांतर पर इस्तित थिम्पू का अस्थानी समय थिम्पू का अस्थानी समय निर्धारित कीजिए जब ग्रिन्विच ग्रिन्विच चाइम 0 समय में दोपहर के 12 बजे का समय है बहुत प्यारा बात किया जब तक आपको देशांतर रिखाओं का यान नहीं होगा तब तक आप समय का अलोकन नहीं कर सकते हैं ठीक है तो जब तक देशांतर रिखाओं का अगर आपको अलोकन नहीं होगा तो देशांतर रेखाओं का तब तक आप समय निकाल नहीं सकते और समय निकालने के लिए आपको अगर मैं बात करूँ 90 डिग्री नार्थ और 90 डिग्री उत्री धुरू को दच्छडी धुरू से मिलाने वाली 0 डिग्री देशांतर रेखा को हम बात किया जाए तो इससे जीरो डिग्री देशांतर रेखा कहते हैं जीरो डिग्री देशांतर रेखा को हम क्या बोलते हैं ग्रिनविच मीन ग्रिनविच माद समय रेखा जिससे हम GMT के नाम जानते हैं चले ये हमें होगा अब 0 डिग्री से 90 डिग्री अब 0 डिग्री से अब मैं पूर की और चलने पर पूर की और 0 डिग्री देशांतर रेखा से पूर की और जाने पर पूर की और जाने पर समय में ब्रिधी होती है समय में ब्रिधी होती है और पास्चिम की और जाने पर पास्चिम की और जाने पर समय में कमी आती है समय में कमी आती है ऐसा क्यों होता है बेटा ऐसा इसलिए होता है होता है क्योंकी प्रिधी पास्चिम से पूर्व की और घूमती है पास्चिम से पूर्व की और घूमती है तो पास्चिम से पूर्व की और घूमने के करण जो है पास्चिम से पूर्व की दिशा की और जाने पर समय में ब्रिधी होती है इसलिए अगर बात क्या जाए पूर्व की और जाने पर पूरो की योग जाने पर समय में समय में क्या होती है? ब्रिध्धी होती है ठीक है? अब बात किया जाए बेटा प्रिध्धी को एक चक्कर पूरा करने में प्रिध्धी को एक चक्कर पूरा करने में लगा समय प्रिध्धी को एक चक्कर पूरा करने में लगा समय तो पृतिवी को एक चक्कर पूरा करने में कितना समय लगता है बेटा? 24 आवर से लगता है नहीं आप कहेंगे हाँ गुरुजी कितना घंटा लगता है? 24 घंटा लगता है तो आप कहेंगे हाँ गुरुजी 24 घंटा लगता है प्रिद्वी को एक चक्कर पूरा करने में कितने डिगरी कोड बनाती है 360 डिगरी कोड बनाती है कितना बेटा 360 360 डिगरी इचकल टू कितना हो गया 24 आवर्स हो गया कितना हो गया बेटा 24 आवर्स हो गया तो एक आवर्स इचकल टू 360 अपान 24 का क्या कर देंगे भाग देंगे तो ये कितना आ जाएगा 15 डिगरी तो एक आवर्स इचकल टू कितना डिगरी बेटा 15 डिगरी ठीक है तो याद रखिएगा एक आवर्स इचकल टू 15 डिगरी अब बात करते हैं 15 डिगरी इचकल टू कितना बेटा एक आवर्स इचकल टू, ठीक है, और एक आवर्स इचकल टू, आपान तो एक आवर्स इचकल टू, साथ मिन्यत नहीं एक दिगरी इचकल टू, जो है, वह कितना도 मिनित है बेटा?, चार मिनित ठीक है तो एक डिगरी इसकल टू कितना है चार मिनट अब बात करते हैं यहां तक क्लियर हो गए बैटा अब थोड़ा प्रेशन पर आते हैं कि ग्रिन वीच यहां पर देख लेते हैं बैटा अब यहां पर अगर हम बात करें कहा गया यह माल यह 0 डिगरी देशांतर रेखा है अब थिम्पू की अगर मैं बात करो इसे जीमती की मैं बात कियो तो यहां पर दोपहर का कितना बजा है बैटा दोपहर का बारा बजा है थिम्पू जो है पुर्बी देशांतर रेखा कितने पर है बैटा 90 डिगरी इस्ट में पुर्बी देशांतर रेखा ठीक है यह आपका थिम्पू द्यान समझे है यह हो गया आपका थिम्पू भुटान अब इसे दो आप देखेंगे यह 0 है 0-90 अगर बैबात करूं तो यहां पर अगर आप देखेंगे एक घंटा इसकल्टो 15 डिगरी एक घंटा इसकल्टो हमने क्या निक्याला बैटा एक आवर्स इसकल्टो 15 डिगरी था 15 डिगरी ठीक है तो 15 छक्का 90 अगर बात क्या जाए 6 आवर्स इसकल्टो जो है वो कितना डिगरी हो जाएगा 90 डिगरी तो आपका ऐसे भी हो सकता है यह आप जानते हैं पहला मेथड दूसरा मेथड आप यह भी कर सकते हैं 90 डिगरी को हमें किस में बदलना है मिनट में बदलना है तो कितना 4 मिनट से हम मल्टिप्लाई कर देंगे तो 90 गुड़े 4 कितना हो गया नव चोग 36 तीन सो साथ मिनट अब तीन सो साथ मिनट में अगर हम साथ से भाग कर देंगे तो कितने में तो घंटा तो यह च्छा आवर्स तो यहाँ पर देखा गया बेटा इन में 0 डिगरी देशांतर रेखा में और 90 डिगरी देशांतर रेखा में कितने तो 6 गंटा अब क्या बेटा आगे है तो आप कहेंगे 6 गंटा प्लस जोड दे रहें तो यहाँ 12 बजा है और यहाँ 6 गंटा जोड देंगे तो साम का कितन हुआ बेटा आप कहेंगे नहीं गुरू जी तो राइट उत्तर आप क्या लगा देंगे आप ए लगा देंगे तो राइट उत्तर आप ए लगा देंगे जब कोई दिक्कत ही नहीं गुरू जी क्यों क्योंकि हम नहीं पूरा का पूरा कांसिप्ट क्या है समझ लिया चलिएग चलिए बेटा बताईए चलिए इसे आप भी बताईए और आगे चलते है तो राइट उत्तर क्या हो जागा बेटा भूखाब तो रियक्टर इसकेल से क्या मापा जाता है भुकम की तिवरता मापा जाता है अगला प्रशन है निमलिखी तमेशे काउन सा युवा वलित परवत नहीं है वलित परवत नहीं है चलिए आरावली के अगर बात क्या जाए इंडीज की अपलेशियन परवत उपरियुक तमेशे एक से अधिको प्रियुद में से पूई चलेगा अब बताए कितना प्यारा क्यूशन है बहुत प्यारा क्यूशन है और इसे बताएं आप लो बताएं भाई चले अगर निर्मार के आधार पर देखते हैं किसके आधार पर बता निर्मार के आधार पर तो यहाँ पर अगर मैं निर्मार के आधार पर देखूँ निर्मार के आधार पर जो प्रश्णी दिया गया है निर्मार के आधार पर जिन परवतों का निर्मार जीन परवतों का निर्माड प्रीक्रेम्बियन यूग में हुआ था यूग में नवीन या वलित मोड़दार परवत के रूप में हुआ था वलित नमीन वलित या मोड़धार परवत के रूप में हुआ था हुआ था इसलिए इसलिए इन परवतों को प्राचीन मोड़दार या वलित परवत के नाम से वलित परवत के नाम से नाम से जाना जाता है तो इसलिए इन परवतों को प्राचीन मोड़दार परवत या प्राचीन वलित परवत के नाम से जाना अब इनका निर्मार प्रीक्रैम्बियन यूग में हुआ था सबसे पहले हुआ था सरो परथम इन ही परवतों का निर्मार हुआ था इसलिए इन प्राचीन मोड़दार या प्राचीन वलित परवत के नाम से जाना जाता है वर्तमान में इन परवतों का अपच्यन एवं अपरदन होगे इन परवतों का अपच्यन एवं अपरदन होने के फल शुरूप क्या हुआ? अपच्यन एवं अपरदन के फल शुरूप सेस बचे हुए भाग को आउसिष्ट परवत कहते हैं इसलिए इन परवतों को हम क्या बोलते हैं? आउसिष्ट परवत कहते हैं एक्जामपल में अगर मैं बात करूँ ते एक्जामपल में क्या है बेटा? आपका अरावली परवत है आपका अपसेलियन परवत ये आपके प्रीक्रेम्बियन युग में इनका निर्माड हुआ था इसलिए अपचे अउम परदन के फल सरूप जो बचे हुए भाग हैं उन्ही बचे हुए भाग को हम आउसिष्ट परवत कहते हैं ये अपना मूल सरूप खो चुके हैं क्योंकि निर्माड के अवस्था में जो इनकी मूल अवस्था था अब धीरे धीरे अपचे परदन के फल सरूप इन्होंने अपनी मूल सरूप खोल चुके हैं इन्हीं आउसिष्ट परवत कहते हैं अब हम बात करते हैं आगे मेरे भाई आगे में बात किया जा है तो अगर में बात किया जा है अभी नवीन मूड़ार परवत में अगर में एकजम्पल लो नवीन मूड़ार परवत जिसका जिनका निर्माड जिनका निर्मार अकर वाज गया तिर्थियक कल्प में हुआ था तिर्थियक कल्प में हुआ जिसका निर्मार किसी युग में हुआ बेटा है तिर्थियक कल्प में हुआ ठीक है तिर्थियक कल्प में हुआ यहां तक क्लियर हो गया अब जैसे हम बात किया जाए यहां पर तिर्थियक कल्प में हुआ नमीन मुड़ार था दो परवतों के टकराओ के करण अब बात के रहे हैं नमीन दो परवस्त जब दो प्लेटों के इनका निर्माड दो प्लेटों के टकर के कारड मोड़दार या वलित परवतों का निर्माड होता है वलित परवतों का निर्माड होता है तो वलित परवतों का निर्माड होता है जैसे अगर मैं एक्जामपल मिलूं नमीन में तो जैसे हिमाले परवत और अभी भी अगर हिमाले परवत अगर हिमाले पर्वत की अगर मैं बात करो हिमाले पर्वत की सबसे उची चोटी का नाम है माउंट एवरेष्ट सबसे उची चोटी माउंट एवरेष्ट कहा बेटा नेपाल में वस्ती थे और नेपाल में बात क्या जा यह बिश्यो की भी सबसे उची चोटी है बिश्यो की सबसे उची चोटी जी हाँ यह बिश्यो की भी सबसे उची चोटी है यह बिश्व की भी सबसे उची चोटी मिश्व एक है इसकी लंबाई अगर बात क्या जाए 8848 मीटर उची थी 8848 मीटर उची थी लेकिन अगर हम बात करेंगे अब देखो अब वरतमान में अगर मैं बात क्या जाए अब 8850 मीटर उची हो गई अब बात के लिए इसका तात्पर ये हुआ हिमाले परवत अभी भी निर्माडा अवस्था में है हिमाले परवत हिमाले परवत अभी भी निर्माडा अवस्था में है अभी भी निर्माडा अवस्था में है तो हिमाले परवत अभी भी किस रूप में है निर्माडा अवस्था में है क्योंकि अभी प्लेटो का टकराव क्या है प्लेटो का टकराव हो रहा है प्लेटो के टकराव हो रहा थी इसका तात्र ये हुआ कि जो हिमाले की चोटी में हिमाले की सबसे उची चोटी माउंट एरेट की उचाई में बृद्धी हो रहा है इसका तात्परे हुआ हिमाले के टकराओ के करण जो है आउसादो का उत्थान हो रहा है क्या होता जब दो प्लेट टकराते हैं तो आउसादो का उत्थान होता है इसका मतलब है लगातार तकराओ के करण आउसादों का क्या हो रहा है उत्थान हो रहा है आउसादों का उत्थान होता है जब तकराओ होता तकराओ होता तक आउसादों का उत्थान होता जिसके करण जो है माउंट और इसकी उचाई में लगातार बिर्दी हो रहा है तो यह ह इमाले परवत होगा, इसके समय के अगर मैं बात कर जाए, आपका इरॉआल परवत होगा, इरॉआल परवत, आपका आलपश परवत, आलपस परवत, आपका इंडीज परवत, इंडीज परवत आपका राकीज परवत आपका राकीज परवत तो ये सारे परवत आपके क्या है वेटा ये नमीन मोड़दार परवत है चलिएगा अब आते हैं यहाँ पर तो यहाँ पुझा कौँ सा युवा मतलब नमीन नहीं है नवीन या मोड़दा परवत नहीं है और आवली है अपलेशियन है तो राइट उत्तर क्या हो गया उप्रियूत में से एक से अधिक क्योंकि नहीं है तो काउंसर नहीं है और आवली और अपलेशियन है तो राइट उत्तर आपका क्या हो जागा बेटा डी आपका राइट उत लारेंसियन लेंड, अंटारेटिका महादिव, उप्रिमेशे, एक सेधीक उप्रिमेशे, कोई नहीं है चलिए बताईए बेटा, बहुत सरल प्रश्ण है, आपके लिए तो एकदम सरल प्रश्ण है ठीक है? चलिए बताईए, बात के रहें ठीक है? चलिए मैं बात करूँ तो ये हमारा जो है बेटा ये एक भूखन्ड है, जो पैंजिया नाम दिया गया पैंजिया नाम दिया धियान समझे, पैंजिया और पैंजिया जो है बताया गया, वह चारों तरफ जो है किस से घिरा हुआ है? एक बिशाल, एक बिशाल सागर से घिरा हुआ जिशे हमने पैंथा लाशा कहा पैंथा लाशा कहा, ज्यान समझे, तो पैंथा लाशा कहा है, ठीक? तो ये पैंजिया जो है, एक बिशाल, एक ब्रिहद, ब्रिहद, एक ब्रिहद, भूखंड है एक ब्रिहद भूखंड को हमने क्या कहा पैंजिया नाम दिया? और एक ब्रिहद, जली, भाग को हमने क्या कहा? ब्रिहद, जली, भाग है ब्रिहद, जली, भाग को हमने पैंथा लाशा नाम दिया और ये पैंथा लाशा जो पैंजिया है, वह चारों तरफ पैंथा लाशा से घिरा हुआ है यह समया ऐसा लाया जो है पैंजिया में विखंडन हुआ पैंजिया में विखंडन हुआ क्या हो गया बेटा तो पैंजिया में विखंडन हुआ पैंजिया में विखंडन हुआ पैंजिया में विखंडन हुआ एक प्लेट उत्तर क्यों खिसक गए इसके उत्तरी भाग को और दच्छरी भाग को, ठेक है, उत्तरी भाग को हम लारेंसियन लेंड कहते हैं, लारेंसियन लेंड, और दच्छरी भाग को हमने क्या कहते हैं, गोड़वाना लेंड, गोड़वाना लेंड, तो दच्छरी भाग को हम क्या बोलते हैं, गोड़वाना लेंड, और उत्तरी भाग को अगर बात कहते हैं, लारेंसियन लेंड या लारेंसियन लेंड या कहते हैं, अब इसमें जो देश आते हैं, इसमें जो देश आते हैं, लारेंसियन में अगर मैं बात क्या जाए उत्री अमेरिक्या महादीब और इसके बाद यूरेशिया महादीब अब इउरेशिया महादीब को मतलब है यूरोप प्लस एसिया का साइवेरिया छेतर गोडवाना लेंड में अगर मैं बात करो तो दच्छड़ी अमेरिक्या महादीब इसके बाद अफरीक्या महादीब इसके पहस्चाथ अगर हम बात करेंगे आस्टेलिया एवं भारत तो भारत के, अगर हमेरे बात करो तो भारत किसमें आ गया बैटा तो भारत का जो प्रायति प्लस जोप है किसका भाग है, गोडवाना लेंड का है, देखो एकदम आस्पस्ट रूप से हमने निमलिक्ष दुमेंशे किस चटानों के अस्तर में जमा होता है आउसाधी चटान, रुपांतरी चटान, आगनी चटान वो प्रिवेशे एक से अधिक तो जो खनीच पाए जाते है बेटा, ये तीनों चटानों में पाए जाते हैं अगर मैं बात करूँगा चक्टान रॉक्स की अगर मैं बात करूँगा तो रॉक्स की अगर बात किया जाए तो ये है आपका आगने चक्टान आगने चक्टान ये आपके है आउसादी चक्टान और ये आपके हैं कायांत्रित या रॉपांत्रित चक्टान कायांत्रित या रॉपांत्रित चक्टान तो कायांत्रित या रॉपांत्रित चक्टान तो कायांत्रित या रॉपांत्रित चक्टान चलिए बेटा, ठेकिए अगर अब बात के रहा है, तो आगने चटान का निर्माड अगर बात कलूँ, तो निर्माड, तो अगर बात के आगने चटान का निर्माड जो है, लावा के सीतली करड से हुआ है, लावा के ठंडा होने से, जिस चटान का विकास हुआ है, उसे आगने चटान का हते हैं, तो लावा के सीतली करड से हुआ है, तो ठीक है, तो लावा के सीतली करड से जिस चटान का विकास हुआ है, उसे हम बोलते हैं आगने चटान, और आगने चटान में अगर मैं बात किया जाया है, तो कौन से चटान आएंगे, तो गरनाइड चटान, गरनाइड चटान, आपके बेशार चटान, तो यहां लावा या, आपके मैगमा के सीतली करड से जिस चटान का विकास हुआ है, उसे आगने चटान कहते हैं, और आगने चटान, अगर हम आपसे बात करेंगे, तो कितने प्रकार के होते हैं, दो प्रकार के गनाइड चटान, बेसाल चटान और ग्रेबो, एक और सब्द पूछा जाएंगे, ग्रेबो चटान, यह सब आपके किस प्रकार के चटान है, तो यह आपके आगने चटान, इसमें अगर बात किया जाएंगे, किस प्रकार के इ पाई जाएंगे तो इसमी जो खनुिश पाई जाएंगे तावा पाई जाएंगे जस्ता पाई जगे सीसा पाई जगे तो तावर लव एशोना तावा जस्ता सीसा मैं बात कियाँ क्रोमटाइड मैगनीज क्रोमाइट मैगनीज इत्याद इत्याद जो है इस प्रकार के खनीज किस्में पाई जगते हैं आगनीज चत्तान में पाई जाते हैं अब बात करते हैं आवसादी चत्तान के तो आवसादी चत्तान का जो निर्माड हुआ है आवसादी चत्तान का जो निर्माड हुआ है आगनी चत्तान के अपच्छे एम आगनी चत्तान के आगनी चत्तान के अपच्छे एम अपच्छे एम अपर्दन के फल सुरूब हुआ है अपर्दन के फल सुरूब फल सुरूब तो अपर्दन के फल सुरूब जो है आउसादी चक्टान का विक्यास हुआ है अब हम बात करते हैं आउसादी चक्टान का विक्यास हुआ अब इसमें देखते हैं क्या कौन सा खनीच पाई जाते हैं प्राक्तिक में गैस की बात करूँ प्राक्तिक गैस जो है किसमें आउसादी चत्तान में पाई जाते हैं अब में बात करूँ इसमें जो है पेट्रोलियम की में बात करूँ तो पेट्रोलियम भी इसी में पाई जाते हैं अगर मैं बात करूँ कोईला की तो कोईला भी जो है और साथी चटान के तहट पाई जाते हैं मैं चाक की बात करूँ तो चाक भी इसी में पाई जाते हैं मैं सिल्खडी की बात करूँ शेलखडी भी इसी में पाए जाते हैं मैं नमक की बात करूँ तो नमक भी इसी में पाए जाते हैं तो नमक भी इसी में पाए जाते हैं तो नमक भी इसी में पाए जाते हैं इत्यार का भंडार इसमें पाया जाता है अब मैं बात करूँगा कायांत्रित चट्टान और रुपांत्रित चट्टान का ठीक है तो इसका अगर मैं निर्माड की बात करूँ तो इसका निर्माड किसके दारा हुआ है तो इसका निर्माड अगर हम बात करते हैं वेटा आगने चत्तान के आगने चत्तान एवं आउसादी चत्तान के तापमान एवं दाप के कारर जब सुरूप में परिवर्तन होता है तो कायंतरित चत्तान का विक्याश होता है रुपान तो जो आगने चत्तान एवं आउसादी चत्तान है जब इस पर प्रेसर और ताप अत्यधिक होने के कारर तो प्रेसर और ताप अत्यधिक होने के कारर अत्यधिक होने के कारर, ये अप इनकी मूल सुरूप में क्या होता है परिवर्तन हो जाता है, ये अपना मौलिक सुरूप हो देते हैं जिसे एक नए चत्तान का विक्याश होता है एक ने चट्टान का भी क्यास होता है जिसे हम क्या बोलते हैं रुपांतरी चट्टान या आगने रुपांतरी या कायंतरी चट्टान जैसे अगर बात कह जाए नीश का मैं बात कह जाए कौार्ट जाइट का कौार्ट जाइट का मैं अब बात करूँ संग मरमर का मैं बात करूँ सिश्ट का तो ये किस प्रकार के खनीज जो है ये कायंतरित चटान में इस प्रकार के खनीज पाए जाते हैं अब आते हैं हम प्रश्ट पर देखते हैं कि खनीज निम लेकिन मेंसे किस चटान के स्थन में जमा होता है आप बताएंगे उपरियुत में से शभी में जमा होते हैं अलाग अलाग शरूत में ठीक है तो राइट उत्तर आपका क्या हो जाएगा अब ये आप जब कांसेप्ट पढ़ लेंगे आपके इस कांसेप्ट से सारे प्रश्ण हो जाएगा अब आईएगा बिटा ठीक है अब देखते हैं भूपटल के टुकड़े जो मिंटल में गत द्वारा नीरनतर धीमी गत से प्रवाहित होती है इस सिध्धान्त को क्या कहा जाता महा दुपी बहाव सिध्धान्त पैंजिया सिध्धान्त प्लेट टेक्टॉनिक सिध्धान्त प्लेट सीमा सिध्धान्त चलिए बताईए बहुत प्यारा प्रश्ण है इससे क्या बोलता है वेटा, प्लेट टिक्टॉनिक थियोरी, जिससे प्लेट टिक्टॉनिक थियोरी के नाम जानते हैं, प्लेट टिक्टॉनिक थियोरी, त्राइट उत्तरा आपका क्या हो जाएगा वेटा, आपका C हो जाएगा, ठीक है, अगला प्रेश्णम बात करते हैं, चले यह important question में से एक घाना तट पर जो घाना तट पर सोने की सम्रिद पलेसर जमाव पाए जाते हैं तो जो घाना तट है यहाँ पर जो है सोने की सम्रिद पलेसर जमाव पाए जाते हैं और बता जाता है ब्राजील में सोने की सिराय पाए जाते हैं बिलुकुल यह right statement है पहला तो statement आपके क्या हो गया राइट दूसरा देखते हैं किसी समय ये महादुये पे Atlantic तट के साथ एक साथ सायूत थे सही उत्तर चुनिये तो ये भी आपका सायूत क्योंकि अगर मैं बात करूँ ध्यान से समझेगा अगर हम बात करती हैं ठीक है ये हमारा है अफरीका कंटी निंटल ये अफरीका कंटी निंटल की मैं बात कर रहते हैं ये आपका है अफरीका कंटी निंटल और यही पर आपका है घाना ये आपका है क्या बटा घाना और अगर हम बात करेंगे ये हमारा है ब्राजील ये हमारा है ब्राजील और देखो यहां पर सुनी का समय तो इसका मतलब अगर आप जोड़ोंगे तो यहां पर जो है ये एक समय दोनों क्या होंगे एक साथ सहीं तो थे इसलिए गहाना और ब्राजिय दोनों पर क्या पाए जाते हैं बेटा सोनी का जमाव पाए जाते हैं तो statement है लेकिन बताया का गहाना तड़ पर सोने के समर्द प्लेसर जमाव पाए जाते हैं अब बराजिल में सोने किस रियाय पाई जाते हैं, क्योंकि किसी समय में ये महादूइप अटलांटिक तड के एक साथ क्या होंगे, जुड़े होंगे, क्या है, राइट उत्तर आपका क्या हो गया, ए हो गया, जो कथान है, कारक की सही ब्याख्या करता है, चले अगला प्रश प्रशावी, दुबई, सार जहां, अजमान, उम्म अलकैन, फुजराह, रास अलकैमा, दुबई, सार जहां, अजमान, जद्दा, वैद, बहरीन, उम्म अलकैन, फुजराह, रास अलकैमा, रियायत, दम्माम, ठेक है, ताइब दुबई, सार जहां, अबुधावी, अजमान, फुजराय, दुबई, बहरीन, कुवैत ठीक है? चले बताई बेटा है ये क्या है? दुबई जो है, शौदी, युवई की अगर बात किया जाए उनाइटेड अरब अभजात इनाइटेड अरब अमिरात की बात हो रही है इनाइटेड अरब अमिरात जो है ये कितने? साथ राज्यों में बटा हुआ है साथ राज्यों में बटा हुआ है साथ राज्यों में बटा हुआ है ठीक है? साथ राज्यों में बटा हुआ है अब यहाँ पर अगर मैं देखूँ अगर आपको बात क्या जाए ठीक है तो यहाँ पर अगर क्यूसन चार्टने की द्रिश्ट से देखा जाए तो बहरीन जो है एक देश है कुबायत एक देश है इसलिए यह statement क्या होगा बैटा गलब रियाद जो है रियाद की अगर मैं बात क्या जाए रियाद या अगर बात क्या है सौदी अरब की राज़ानी है साओधी अरविया की राज़ानी है तो साओधी अरविया की राज़ानी है ये भी स्टेटमेंट आप क्या का गलत हो गए तो बहरीन कुबैद यहां पर देख रहे हैं जिद्दा तो ये सब क्या है बेटा एक गलत हो गए तो राइट उत्तरापका क्या हो जाएगा ए हो जाएगा तो अबुधावी, दुबई, सारजा, अजमान, उम्म, अलकैन, फुजराय, रास, अलकैमा, जो है, यह साथ तो युई की रियासिती जो है, राज जो कितने है बेटा, साथ राज जो में बटे हुए है, राइट उत्तरापका ए हो जाएगा चले, क्लियर हो गया, साबुन एवन डिटर्जेंट स्रोथ है, कार्बनिक प्रदूसर के जैसे के गिलिसराल, पॉलिफास्पेट, सल्फोनेटेड, हाइड्रो कार्बर, उपरिव दिमेश से एक से अधिक अब हम बात करते हैं साबुन के बारे में, जल्दी आप लोग उत्तर दीजिए साबुन, ठीक है अगर बात करें, साबुन बनानी के लिए अगर मैं बात करो जाए, साबुन बनानी के लिए साबुन बनाने के लिए जो वसा काप्रियों फैट के अगर मैं बात कर जाए, तो फैट और जो तील में आयल की बात करो तो आयल ठेक है? तो साबुन बनाने के लिए जो तेल और फैट कप्रियों के से पाउधों और तेल पाउधों और जानवरों से निकाले जाते हैं कहां से निकाले जाते हैं? जानवरों से निकाले जाते हैं तो साबुन बनाने के लिए जो फैट और तेल जो है वो पाउधो और जानवरों से निकाले जाते हैं क्लियर है? इसमें वसा के परते अगर बार के तीन एंटी तीन फैटी एसिट अड़ों मिलाए जाते हैं तो चलिए इसके प्रदोसर से बात करें ग्लिसराल भी निकलता है पालिफास्पेट सल्फोनेटर हाइडो कारवन तो इसका मतलब है उप्रियुक्त मेशे एक से अधिक तो राइट उत्तराब का क्या हो जागा बेटा तो राइट उत्तराब का डी हो जागा तो राइट उत्तराब का डी हो जागा आगे बढ़ते हैं बेटा मिट्टी का निर्माण किस प्रक्रिया दोरा होता है अनाच्छादन, उन्नेयन, अपच्छेन, उपरियुक्त मेशे एक से अधिक उपरियुक्त मेशे कोई है चलिए बेटा, बहुत प्यारा प्रश्न है आप लोग इस प्रश्न का उत्तर दे ठीक है? तो आप लोग इस प्रश्न का उत्तर दे बहुत प्यारा प्रश्न है मिट्टी का जो अपच्छे एम अपर्दन के बात किया मिट्टी का निर्माड जो है तो मिट्टी का निर्माड अगर मैं बात किया जात किस प्रक्रिया के द्वारा बेटा अनाच्छादन प्रक्रिया के द्वारा डिनियेशनिक अगर मैं बात किया जाए तो अपच्छे एवम अपर्दन के फल सरूप जो है अपच्छे एवम अपर्दन मतलब वीदर की अगर मैं बात किया था वीदरिंग वीदरिंग अपर्दन इरोजन की अगर मैं बात करूँ अपर्दन इरोजन इरोजन अपच्छे का मतलब होता है जब पत्थर जो है के टुकड़े अपने अस्थानों पर जब चटान के टुकड़े अपने अस्थान पर क्या होते हैं तूड़ते फूड़ते हैं जब चटान अपने अस्थान पर तूड़ते फूड़ते हैं उससे अपच्छे प्रक्रिया, अपच्छे प्रासेच कहते हैं अब अर्दन के दौरान क्या होता है तो किसी ने किसी एजन्ट के माध्यम से किसी एजन्ट के माध्यम से माध्यम से चटान के टुकड़ों को चटान के टुकड़े को या इसी क्या बोलेंगे? या अउसाद या मलों को एक अस्थान से एक अस्थान से दूसरे अस्थान पर अस्थान पर ले जाकर तो ले जाकर निच्छेप करते हैं जमाव करते हैं ठीक है? तो अब यहाँ पर एक सब्दाए एजन्ट एजन्ट क्या होगा बेटा? चाहे वह वाई होगी वाई को दोरा परदन होगा चाहे नदी होगी या वर्सा का जल होगा वर्सा का जल होगा चाहे पवन होगा एजेंट चाहे आपकी हिमानी होगी हिमानी हो के द्वारा तो इन के द्वारा जो है आउसादों को एक अस्थान से बहा कर जब दूसरे अस्थान पर ले जाते हैं उससे जब जमा होता तो उससे मिट्टी का निर्माड होता तो यहाँ पर बात क्या जाए डिनिवेशन अनाच्छादन ये राइट आपका उत्तर होगा ठीक है सिर्फ अप्छेंड से नहीं होगा सिर्फ अनाच्छादन से होगा ठीक है तो अनाच्छादन और अप्छेंड के अंतरगत जो है अप्छेंड ठीक है पस्तिमी विश्चो, कालवाय साक्षी, मांसु से पहले की वर्सा, उप्रियुक्त मेशे एक श्याधी की उप्रियुक्त मेशे पोईनी चलिए अगर मैं बात करूँ अब मैं बात करूँ, ये हमारा है भूमद सागर ये भूमद सागर है और भूमद सागर, ये आपका भूमद सागर, ये आपका है काला सागर ये आपका है कैस्पियन सागर, तो ये आपका है काला सागर ये आपका काला सागर है, तो ये आपका कैस्पियन सागर है काला सागर और कैस्पियन सागर और ये हमारा है इंडिया इंडिया भारत की बात की बात समय है शीत काल की सीतरीत की समय अगर मैं बात करो तो बात किसकी है बेटा सीतरीत की समय की सीत रीद के समय सीत रीद के समय ठीक है सीत रीद के समय में भूमद सागर में सीत रीद के समय भूमद सागर में पस्चमी जेड इस्ट्रीम की उत्पत्ती होती है पस्चमी जेड इस्ट्रीम पस्चमी जेड इस्ट्रीम की उत्पत्ती होती है किसकी उत्पत्ती होती है पाश्चमी जेड इस्ट्रीम की उत्पत्ती होती है इसकी जो प्रवाह की दिशा है यह जो है पाश्चम से पुरोगी ओर है जब पश्चिम से पूर्व की ओर है ठीक पश्चिम से पूर्व की ओर हो है तो ठीक है देखो ये तो पश्चिम ही जड़ी स्ट्रीम है और जब यहां हिमाले परवस से टकराती है धेना समझेगा तो जब पश्चिमी जड़ी स्ट्रीम हमने क्या का बेटा जब पश्चिमी जड़ी स्ट्रीम जब पश्चिमी जड़ी स्ट्रीम हिमाले परवत से टकराती है हिमाले परवत से टकराती है जब हिमाले परवत से टकराती है तो वह दो हिस्चों में बढ़ जाती है वह दो हिस्चों में बढ़ जाती है वह दो हिस्चों में बढ़ जाती है पहला गरवात के दर पहला हिस्सा जो है या पहला भाग या पहली साखा पहली साखा पहली साखा हिमाले परवत के उत्तर में प्रवाहित होती है अब दूसरी साखा के अगर में बात करो तो दूसरी साखा भारत में प्रवेश करती है भारत में प्रवेश करती है जिसे पश्चमी विश्चोब के नाम से जाना जाता है और इस पश्चमी विश्चोब के द्वारा भारत में उत्तर भारत में उत्तर भारत के राज्यों में वर्सा होती है अब बात के जाए पश्चमी जेडी स्ट्रीम को जल की प्राप्ती कहां से होती है तो जल की जो प्राप्ती है जो जल की प्राप्ती अर्थात आदरता की जो प्राप्ती हो रही है वाश्च की वह कहां से काला सागर काला सागर और कैश्पियन सागर से तो काला सागर और कैश्पियन सागर से ठीक है अब आते हैं प्रेस्ट पर हम तो यहाँ पर देखा गए कि क्या कहता है वेटा पास्चमी विश्च्च्वत्राइट उत्तराप्ता ए है तो यहीं पर क्लास को रोगते हैं, अगले क्लास में हम लोग मिलते हैं, अगले नए नए क्यूस्टन के साथ तब तक के लिए धन्यवाद, जैं हिंद साथियों क्यूस्टनreci tại का भी मिलते हैं, अगले के साथियों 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 जैं अगले क्योंकि उन्यवाद प्लदीत हैं, अगले के सा उता हैं, इस बैन्यवाद हाँ in top झाले कर रे क्यूस्या wäre जैं।